जैसे यल्सी जैसे कि आप जानते हैं 20 फिजिक्स पंच जो की नीट के लिए बहुत इंपोर्टेंट हैं उन में से बहुत 6 पंच आपको स्वाल करवा चुके हैं और उनी की गाइडेंस में जो 7 पंच है वो हम लोग स्वाल करने जा रहे हैं तो आएए हम स्टार्ट करते हैं फिजिक्स पंच का सेवन्थ पार्ट और उसमें जो टोपिक्स कवर किये जा रहे हैं वो हैं ग्रेविटेशन और सिंपल हार्मोनिक मोशन और दोनों ही आप जानते हैं नीट के लिए बहुत ही महतुर्पन टोपिक है तो आएए जो पहला कॉ कि समुद्धर में जवर तरंगों के उत्पन होने का मुख्य कारण क्या है जो ये टाइडल वेवज होती है इनके उत्पन होने का मुख्य रिजन क्या है तो इसका मुख्य कारण होता है पर्थवी पर चंदरमा का गूर्तवा करशन बल पर्थवी पर सन का भी ग्रेविटे तो जो नेक्स कुशन है उसमें देखें आप कि पर्थवी के चारों और परीभर्मन कर रहे एक उपगरह पर कारियरत अभीकेंद्रिय बल तथा उपगरह पर कारियरत पर्थवी का गुर्थवा कर्ष्टन बल दुन्यूं का मान एफ है तो उपगरह पर कारियरत कुल बल कितना है किशन देखो बहुत प्यारा है इसमें सर्कूलर मोशन का पूरा कॉंसेट काम आ रहा है तो पहले मैं उस कॉंसेट को आपको थोड़ा सा बदा दूँ जैसे ध्यान देए आप माल लो इसी को अपन देखें तो माल इजिए पर्थवी है और पर्थवी के चारों तरफ ये कोई एक है उपगरह इसका मास कितना माली जैसमोल एम है ये पर्थवी के चारों और गती कर रहा है इसके मोशन का है सर्कूलर सर्कूलर मोशन को स्टूड़ी करने का हमारे पास दो आधार है और वो डिपेंड करता है फ्रेम आफ रेफोरेश पर अगर मैं इसको अर्थ की रेस्पेक्ट में स्टड़ी करता हूँ दूसरा मैं इसके साथ यानि इसी स्मोल एम के साथ अटेच होकर के फिर स्टड़ी करता हूँ दो इसकी तरीके होगे अब इस क्यूशन में चूंकि आपको रेफरेंस दिया नहीं है द्धान देना अच्छे से अगर इस प्रकार के प्रशनों में रेफरेंस नहीं दिया गया हो तो प्यारे बच्चों यहां रेफरेंस हमें अर्थ लेना है और अगर लिखा है साथ साथ कि स्मोल एम के साथ अटेच होते फिर आपको स्टड़ी करनी है उस केस में आपको इसके साथ अटेच होते होते जलना है आप सुनो अगर आर्थ की रेस्पेक्ट में आप इस पे स्टड़ी करेंगे तो धान देना आर्थ की रेस्पेक्ट में यह स्मोल एम इस प्रकार से गती कर रहा है इस पे nade force अंदर की तरफ है जो nade force है वो ही क्या कड़ता है centri 84 पॉर्स परड़ता है centri 85 वैसे कुई realm force नहीं है यहाँ पर जो earth और satellite है उनके 20 लगने वाला gravitation force ही क्या कर रहा है वो ही इसको center की तरफ accelerate कर रहा है दिहां समद्धना यानि आर्थ की सापिक्स इस पे सेंटर की तरफ जो बल लग रहा है देहान सुनना ये F ये F ही इस पर नेट फोर्स है और यही क्या कर रहा है इसको सेंटरी पिटल फोर्स परड़ गर रहा है अगर मैं इस small m के साथ attach होते फिर चलता हूँ तो प्यारे बच्चों उस case में क्या करते हैं हम लोग इस small m पे फिर लगता है शूड़ फोर्स जो कि आप कहते हैं सैंटरी फोर्स वो लगता है कौन सा आपका mv square by r जान सुनना वे mv square by r यहां से यहां ते की distance है कौन सी r बात clear तो दो कि इसके तरीके थे आर्थ की respect में और दूसरा small m के साथ attach होते होते हैं जान सुना कि आर्थ की respect में तो इस पे net force कितना f ही है जो कि gravitation force है वो non zero है परन्तु small m के साथ अपन चलेंगे तो इस पे net force कितना बचो zero पर मैंने कहा अगर reference आपको नहीं लिखा operation में तो आर्थ के सापेक्स मानना और आर्थ के सापेक्स में है तो इस small m पे net force कितना f है जो कि gravitation force है बहुत अच्छे से ध्यान देना है और यह जहां पर भी question आता आना circular motion का उन सब में इसी तरह से follow गरना है तो question जो आपका यह second है इसका answer कितना बचो second हो गया f तो next question next में देखो question है किसी विशेश बिंदू पर जी का मान 9.8 मेटर पर सेकंड स्कुएर है यदि यह मानने की पर्थवी बिना किसी दर्यमान हानी के अपने वरतमान आकार के आधे आकार तक एक समान रूप से आचानक संकुचित होती है तो अब उस बिंदू पर माना की पर्थवी के अंदर से बिंदू की दूरी संकुचित नहीं होती है तो जी का मान कितना है प्रशन कहा है प्रशन को पहले समझना जैसे मान लो यह पर्थवी है ठीक है और पहले मैं पर्थवी के सरफेश पर जैसे आप जानते हो पर्थवी की सर्फेस पर अगर मैं यहाँ आप से पूछता हूँ तो पर्थवी की सर्फेस पर यहाँ जी का मान कितना होता है यहे है 9.8 मीटर पर सेकंड स्कॉयर और इसको फॉर्मले की रूप में अपर लिखें तो कितना होता है बच्चो यह होता है जी एम बाई आर अर स्कॉयर यहाँ पर अर क्या है इन पर्थवी की सेंटर और जहां पर आप डिसकर्श कर रहे हो उनके का संद्धान सोना यानि जो सेंटर वही है सेंटर वही है अर्थ को आपने कंप्रेश किया है पॉइंट उसी बिंदू उपर है अब आप अर्थ को ऐसे मानलो कि कम रेडियस का अधिक डेंसिटी का कोई स्फिर बन चुका है पर पॉइंट ओप डिसकेशन तो वहीं पर भी पर मानलो कि यह एक तरह से इसका आउटर पॉइंट है तो आउटर पॉइंट पर वैसे अब मैं इसका जी डेस फैंट करता हूँ तो जी डेस है कितना बच्चो यह है जी एम अपॉन कितना आर का स्कॉयर पर धान दो आर तो अब भी कितना कैप्टिल आ रही है डिस्टेंस बच्चो कितना होगा थर्ड नो पॉइंट आर्ट मेटर पर सेकंड स्कॉयर तो बहुत सिंपल पर बहुत प्यारा प्रशन आई है ध्यान देना यहाँ पर मास उतना ही है पॉइंट ओप डिसकर्शन वही है केवल आप इसको कंप्रेश कर रहे हूँ पहले यह सरफेस पे थ आप जानते हो जी की वो कितनी थी जैसी थी उसी के नुशार आपने सोलो करा क्यूशन आपका सही हो गया आंसर कितना है इसका थर्ड क्यूशन आप चलते हैं नेक्स्ट देखो अगला प्रशन है बच्चो कि माना की पर्थवी के प्रष्ट पर गुरुत्वे के कारण प्रवन का पॉइंट नो गुना है तो इसमें आपको दिया क्या है कि जी मून इसी कल तो ये आपको दे रखा है पॉइंट टू टाइमस आफ जी अर्थ मून की सर्फेस पर जी अर्थ की सर्फेस पर जी का कितना पॉइंट टू टाइमस चाहिए तो इसको पनैसे भी कर सकत है ना क्या जी आर्थ बाई फाइफ पॉइंट आप अठाएंगे तो हमारे पास वेल्यू कितनी पॉइंट अठा दो कितना दस तो वन अपॉन फाइफ ये हो गया जी आपको देर रखा है अब कह रहा है ये दि पर्थवी के प्रस्ट पर एक प्रक्षे पे की अधिक्तम प्र है तो समान वेग के प्रक्षे के लिए चंदरमा के प्रस्ट पर अधिक्तम प्राश कितनी होगी तो आप जानते हैं कि जो रेंज होती है ना तो रेंज का अगर अपन फॉर्मला देखें तो आर मैक्सिमम आपको जानकारी है 45 डिग्री होने पर होता है रेंज कैसा मैक्सिम होता ना जैसे इसका फॉर्मला आपको पता है यू स्क्वाइर साइन टू थिट अपॉन कितना जी और मैक्सिम रेंज के लिए कितना था एंगल 45 डिग्री तो उसको अपन पूट करेंगे तो हमारे पास यह आए कितनी यू स्क्वाइर अपॉन जी आ गई अब यह किस पर डिपन कर रहा है विलोस्टी और प्रोजेक्शन और सरेशन डू डू गर्वेटी अब चुकि हम यहाँ पर कह रहे है प्रिशन में कि यू तो वही है पर आपने जी को कर दिया जी को बदल दिया तो जी बदला कैसे आपने जहां पहले पर्थवी पर आप र कर रहे हो मून पर कर रहे हो कोई समयश्या नहीं है यू यहाँ बचों को सा कॉस्टेंट है इसके कॉस्टेंट होने परर फो टो अना जी है इसका मतलब उसी से पनागे बढ़ेंगे तो अर्ल मक्सिमूम अ कितना वन अपन जी और इसी को अपन 102 के रूप में solve करते हैं, तो सीधी सी बात ये है देखो, अगर ऐसे लिख दो मैं इसमें, कि R days upon कितना R is equal to G upon G days मैं G days मान रहा हूँ किस के लिए, मून के लिए ये किस के लिए मान रहा हूँ, अर्थ के लिए, value put कर देखो ये किस का था, G earth का, और ये कितना हूँ गया देखो, G E upon कितना 5 इसको अपन solve करेंगे, G G cancel, 5 चला गया उपर इसका मतलब R days हमारे पास कितना आ चुका है, 5R तो जो range maximum earth पे थी, उसकी comparable, मून पे कितनी है, 5 गुना है यानि आप हलका सा कितनी 45 डिगरी के स्पीड से फैंक रहे हो, अब ऐसा हुआ क्यों, range बढ़ी क्योंकि G गड़ गया वहाँ पर और G तो ही vertical motion को control गड़ता है उसका उपर जाना नीचे आना सब control किस के under होता है, G के under, और G वहाँ कम हो चुका है, इसके range कितनी हो गई पहले से बढ़ गई, यानि जादा हो गई इसका मतलब यहाँ इसका अंसर कौन सा बच्चो फोर्थ आ गया, कोई समय चानी है अच्छा, अब देखो next question अगला question है कि पर्थवी सतय से 2R दूरी पार, पर्थवी के आकरशन बलके कारण वस्तू पर लगने वाला तूर्ण कितना होगा जहां R पर्थवी की तरज़ा है और G पर्थवी सतय पर गूर्थ तूर्ण, आकरशन बलके कारण तूर्ण है, तो 2R दूरी पारी तो सम्माने से question है जैसे, अगर आपन थोड़ा सा इसमें काम परते हैं, किसी conducting sphere के बाहर, surface पर किस पर कारण से अपन यह निकालते हैं, वैसी तो होता है यानि इस G बोलो इसको चाहिए, इसको आईसी बोल दो बात तो यह कि इंटेंस्टी और ग्रेविटेशनल फिल्ड, तो जैसे बाहलोई sphere एक, इसकी surface पर आप निकालते हो, आप इसके outer वाले point पर निकालते हो, तो यहाँ G कितना होता है outer पर, यह होता है gm by r square, और surface पर जी, यहाँ surface पर g कितना होता है यह बेटे जी, यह है gm by r square, पैस तो आप से पूछा कहाँ पर रहेगो, आर्थ की सतह से 2r दूरी पर, surface से 2r, surface से कितना 2r distance पर, तो center से दूरी कितनी होई, 2r प्लस कितना r, 3r हो गया ना, तो आप इस formula से find गर लो ना, कहाँ दिकत है, जैसे मैं निकालता हूँ इसमें z-dash, अर्थ से बाहर तो z, m तो उतना ही है r बेटे से कितना हो गया, 3r और इसका अपन करें, square क्या वा, 3r, ओके कोई समस्या नहीं है, अब 3r का अपन करें, square बच्चो, कितना वा, z, m, upon कितना 9r square, और z, m, by r square क्या था, surface का field, तो ये आपका answer हो गया, z upon 9 ओके, बिलकुर सरल सा question है, केवल earth की, बाहर की विंदू पे आपको g पूछा है, इसलिए आपका answer कितना हो गया, first, g by 9, ठीक है, next question देगो तो अगले question में ये है question कि दर्यमान वित्रण की कारण x दिसा में, गुरुत्वेक्षतर प्रेक्षा अपने को, e is equal to k upon x की power 3, जहां k क्या constant है, यदि अनंत पर गुरुत्वी विभाव, शुन्ने माने, तो दूरी x पर इसका मान कितना होगा, तो इस सामाने सा एक v, यानि ग्रेविटेशनल potential और ग्रेविटेशनल field के बीच का सामाने relation का प्रशन है तो जैसा कि आप जानते हो कि हमें हाँ पर निकालना क्या है, गुरुत्वी विभाव, तो इसमें dv is equal to minus समाकलन या integration कौन सा e, और यह x की ट्रम में है तो कर दो edx और इसका हमें करना है proper integration, कहांदो आप प्रुशन साब कह रहा है, अनंत पर गुरुत्वी हो कितना है, बचो शुने, तो अनंत पर अगर potential 0 है तो आपको पूछा कि x दूरी पर इसका voltage कितना है, या potential कितना है, वो आपको find करना है ओके, value पूट कर रहा हूँ, देखो इसकी वापिस समय, तो integration e हमें क्यादर रखा है, k upon x की पावर 3, येलो साब k upon x की पावर 3, इंटो dx, वाएस, लिमिट वापिस पूट कर दो, कौन सी, infinite 2, येलो साब x अब हमें सिर्फ इसका करना integration, चलो कर देते हैं, db का कितना होता है, v, तो बचो हुआ v minus 0, is equal to यहां हमारे पास है minus, तो पहले से मैं k को ले लो, भार देखो तो minus का k, k constant था, इसके लिए भार ले लिया, x की पावर 3 हमारे पास है इसको पर जाएं, open ऊपर, तो minus 3 हो गया, चलो इसको मैं अलग से कर दो यहां पर solve, ये है x की पावर minus का 3, dx तो इसका अपन करेंगे समाकलन integration, तो कितना x की पावर minus का 3 प्लस 1 upon minus का 3 प्लस 1 तो कितना x की पावर minus का 2 upon minus का 2 minus है, उसको पर उपर लेंगे तो इसका हमें जो मिलेगा answer, क्या मिला देखो minus का बन गया यह आपका, 1 upon 2x square सही बोल रहे हो समझ रहे हो, बोलो x की पावर minus का 3 into dx, क्या x की पावर minus का 3 plus 1, तो x की पावर minus का 2 उसको नीचे ले गया न, तो x की पावर plus की 2 होगे नीचे जाने पर, और नीचे गया तो minus का 2 plus 1, sorry, minus का 3 plus 1 तो यह भी बन गया इसलिए मैं अब इसको replace कर दो देखो तो minus का k और हमारे पास इसका आया integration किता minus 1 upon 2x square, yellow और कहां से कहां तक बच्चो बोलो, बोलो कहां से कहां तक है infinite 2x प्रस इस minus को minus से multiply कर दो क्या plus हो चुका, अब हमारे पास value कित्या है देखो, यह हो चुकी है 2 को भाले लता हूँ देखो, यह है k by 2 और 1 upon x square और इसकी limit कितनी है infinite 2x अब इसको open करेंगे आप तो 1 upon x square minus कितना 1 upon x के इस्थान पे लिखेंगे, infinite और 1 upon infinite का square कितना हुआ 0, इसलिए इसका आपको value क्या मिलने वाला है, 1 upon x square इसको आप इससे multiply कर देंगे तो आपका answer आएगा, k upon 2 x square क्या आए, k upon 2 x square तो येलो साब answer fourth तो एक छोटा सा यहाँ पे integration था आसाने से आप कर सकते हो आप देखना है, इसमें जित्ते भी caution से बहुत अच्छे caution है और वो सारे के सारे लगबग है वो NEET में या इस प्रकार की जो एक्जाम्स हैं उनमें पूछे जा रहे हैं तो मेरे साब से question आपको समझ में आ गया, बढ़ें आ गये तो next question चलते हैं पर question number seven question seven है देखो, पार्थवी से किसी पिंड का प्लाइनवेग, पार्थवी के दर्यमान, एम, इसके माद्दे नत्वा रो, इसकी तरजा कितनी आर, और गुर्टवाक्षन नेतां कितना जीवपड ये पन गड़ता है अता है प्लाइनवेग के लिए शूतर क्या है तो प्लाइनवेग के लिए अपन थोड़ा सा काम कर ले पहले, जैसे देखो, प्लाइनवेग होता है क्या है मानलो ये कोई आर्थ सर्फिस, यहाँ पर कोई एक बोड़ी उसका मास कितना श्मोलेम है मुझे इस बोड़ी को करना यहाँ से escape करना है एस के मतलब है कि हम इसको उर्दादर उपर की तरफ कम से कम कितना वेग दें, जिससे की बोड़ी क्या करे, यह आर्थ की ग्रैविटी लिमिट यहाँ जहाँ जी जीरो है, जिसको अपन मानते हैं क्या इन्फाइनाइट, उसको पार करें, पार भी कैसे बच्चो, जस्ट व कितने जीरो से, यानि इसकी ग्रैविटी लिमिट को सुनने वेग से पार करने के लिए, हमें कम से कम कितना वेग देना पड़ता है, उसको हम कहते हैं, एसकेव स्पीड, और वो इस पे आपको देना पड़ेगा, और वो कैसे, एक तरह से, आप देखो, अपने इस अपने इ निकाले हैं, मतलब भाग कि इसको ये बाहर क्यों निकाल रहे हैं अपन, पर इससे बाउंड है, और जहां बाउंड है, इसका मतलब इसकी को बाइंडिंग एनर्जी है, तो आप जानते हैं, इसकी जो बाइंडिंग एनर्जी है, वो वैसे होती क्या है, माइनस ओप टोटल mechanical energy अब चूंकि mechanical वैसे है क्या potential plus kinetic चूंकि यहाँ पे है खुद कैसा rest में इसके पास only कौनसी kinetic energy है या potential कुछ भी नहीं है इसके पास, बोलो बोलो दियान दो जिसे, यह एक है क्या mass और earth system है एक two particle system है, इसके पास potential होने से इसके पास कोई kinetic energy नहीं है, तो इसके मतलब यह वाक ही कर दो, यहाँ पर minus का कितना यू, इसकी potential ही क्या है, इसकी mechanical energy है, और potential कितनी है रेखो वो है, minus into minus z capital m small m by r, minus को minus से multiply करो, तो हमारे पास value कितनी है, z capital m small m by r, यह इसके पास क्या है, potential थी, और उससे अपन निकाल लें इसके binding energy, यानि अगर इतनी energy इसको अपन बहार से provide कर दें, तो यह body क्या कर सकती है, यह earth की gravity limit को पार कर सकती है, अब यह जो energy होती है, कौन से binding energy यह हम इस object को कैसे provide कर रहे हैं, यह हम provide कर रहे हैं, बच्चो kinetic energy दे करके, इसको speed दे करके, अब मैं इस m को m से उड़ा दूँ, तो हमारे पास, इसका जो vei आया बच्चो, वो कितना है 2g capital m by r, इसका root यह सारी constant है, इनके value पर रखते हैं, तो करीब करीब इसके value कितनी 11.2 यह km per second आती है, और एक्सर हम यहां गलती कर बेढ़ते हैं, यह km per second में है, km per hour में, नहीं उड़ा बहुत कम speed होते हैं, उससे कहीं, escaping संभव नहीं है, अब इसको पंजब change करते हैं ना, कही परकार से, तो देखो, जो हमारे पास, इसका यह escape speed है, ve, बराबर, किता देखो, 2 gm by r, इसका root, यह इसमें आप gm की value put करें, कितनी, g into r square, तो उसको रखने से, देखो, g r square, एक r से r cancel हो गया, तो हमारे पास, इससे value आई कौन से, देखो, 2 z r, अगर मैं only m की value put करूँ, कितनी, row into कितना, 4 by 3, pi r cube, यह value, आप put करेंगे, तो इसको रखने के पास, देखो, 4 into कितना 8 हो गया, r की power 3 यहां रखोगे, तो एक power इससे cancel हो गयी, तो इससे बहार कितना हो आए, r, और root of, कितना 8 by 3, pi, rho, g, इस तरह से हमारे पास, इसके तीन formula हैं, और questions, NEET में, 2017, उन से हमें bodies को escape करना है, तो उसमें plan, जो इसकी escape speed है, उसका ratio कितना है, तो ratio आप निकालोगे न, तो अगर कहीं पर भी, किसी दो planet की तुलना करते समय, mass constant है, तो escape speed कैसी, 1 upon root r पे depend करेगी, कहीं लिखा है, कि उनका g constant है, उस case में ve कैसा है, root r के proportional हो जाएगी, और कहीं आपको दे रखा हो, कि दोनु कैसे हैं, same material के हैं, तो बच्चो, ve कैसा r के proportional हो गया, तो ये सारे formula आपको अच्छे से आने चाहिए, आप जिसे देखो, जो question था हमारा, उसमें आप से पूछा गया था, escape speed, तो आपको देखो, उसमें कौन सा answer मिल रहा है, ये रहा, v कौन सा r root of, 8 by 3 pi, rho z, तो इसका answer कौन सा हो गया, first, कोई समयशा नहीं है, क्यानि बहुत आसानी से कर सकते हैं, पर इसके answer जो हैंना, वो जो आप देख पा रहे हैं, बिलकुल symbol है, formula 3 थे, अपने बना लिये, ठीक है, बढ़ते आगे, तो चलो, question 8, यहां है, question, four particles, each of mass capital M, are located at the vertices of a square, with side L, the gravitational potential due to this, at the center of the square is, तो question है, बहुत प्यारा, जैसे, यह मानलों कोई एक, square है, और इस square के vertices, यानि कौनों पर, हमने, equal masses, रखे हुए हैं, और each mass, कितना capital M है, जो square है बेटे जी, उसका side कितना दर रखा अपने को, L, और आप से पूचा कै है, इसके center पे, center पे, total gravitational potential, क्या है, अब question देखो, यहाँ पर हो सकता है, कि आपको इसके center पे, या तो पूचे कौन सा, easy, या आप से पूचे कौन सा, vz, फरक क्या है, easy जो है, वो एक vector quantity है, और vg क्या है, बच्चो, potential है, वो है, एक scale quantity है, यहाँ पे आपको, vectorism करना पड़ेगा, और इस वाले में, आपको करना पड़ेगा, simple algebraic sham, तो, vg आपको जो find करना है, तो vg जो net होगा, वो है कितना, जितने particles हैं, बचो, यहाँ तो माज सारे कैसे equal है, और center जो है, वो सारे particles के लिए कैसे, symmetric distance पर है, और आप जानते हैं, अगर यह L distance है, तो यह distance कितनी हुई, यह भी सब को पता है, distance कितनी है, यह L, L, तो root 2 L, उसका भी half, तो यह होती कितनी है, L by root 2 distance होती है, कोई शमाद से नहीं है, तो, यह center सारे particles का symmetric point है, बिल्कुर उसके center पर, जितना potential इसका है बच्चो, उतना ही इसका, उतना ही इसका, उतना ही इसका, तो एक तरह से मैं इसको ऐसे कर दूँगा, कि 4 V1, एक particle ने, जितना potential बनाया है, उसका 4 times करते ही, आपको इसके center पर total potential मिल जाएगा, अब, यह V1 कितना है, तो आपको पता है, जैसे मान लो, यह कोई एक point mass है capital M, इस point mass से, R distance पे, यहाँ पे potential कितना होता है, तो इस point पे potential होता है, बच्चो, VZ is equal to minus का कितना, ZM by R, जिसमें M, यह है, जिस particle ने, जिस point mass ने, produce करा उसका mass, small r है, discussing point और इसके center mass के बच्चो डिस्टेंस, इस तरह से आप इस निगा लेंगे, पर यह है कैसी बेटी जी, negative है, है कैसी यह, negative है, और किसके reference में है, infinite की reference में, infinite पे potential 0 होने पर, यह कितना VZ, minus का ZM by R होता है, आपको issue है है यह नहीं, अब तो आपको value पूट करने देखो, तो 4 तो पहले से है already, तो लिखो minus का, कितना Z capital M upon, यह distance कितनी है, एक particle की L upon root 2, yellow साब, L upon root 2, अब इसको only solve करना है, root 2 उपर चला गया, तो हमारे पास value कितनी है देखो, minus का 4, root 2, और ZM by L, यह इस 4 को आप इसके अंदर लेना चाहते हो, root के, तो इसका square रहना पड़ेगा, और 4 का square बचे कितना होता है, 16, उसको 2 से multiply कर दो कितना होता है, तो इसका answer कितना, minus root of 32 Gm by L, यह बार फिर लिख दूँ यहां देखो, जो इसका वीजी हमारे पास आया, minus root of 32 और यह ZM by L, तो देखते है answer कौन सा देगो, minus 32 Gm by L, minus का भी यहां importance देगो, यहां दोनों option है, minus का भी है और कौन सा plus का भी है, तो आप सही answer कौन सा देगे first, ओके, तो बहुत अच्छे से question है, पर अगर मालों आप से पूछे कि इसके center पे resultant intensity कितनी है, वो तो बच्छों क्या होती है, vector quantity होती है, उस case में देगो, इस capital M का यहां है, VZ की इस तरफ, easy इस तरफ, उतना ही इसका, इस तरफ, दोनों आपस में cancel, इस capital M का जितना easy इस तरफ, इसका इस तरफ दोनों आपस में cancel, तो इसके center पे resultant intensity कितनी है, zero, बट इसके center resultant VZ कैसा है, non zero बट है कैसा, negative, अब यह आपका complete answer हो जाएगा, तो आप इसको solve कर सकते हो, ओके, तो अपन चलते हैं question 9 पे, तो 9 देख़वाब, यदि गराउं, A दता B की तरजाउं का अनुपाद कितना K1, दो ग्रह हैं, उनकी radius का ratio आपको दे रखा है K1, मालों दो planet है, तो उसको मैं ऐसे कराऊं कि, first की radius कितनी R1 है, दूसरे कितनी R2, और उसका ratio आपको क्या दे दिया K1, मतलब K1 by 1 कर रहा हूं, फिर करा है, यह है ratio of radius, यह है ratio of acceleration due to gravity, और दो है, planet कोंसे A और B, कोई समस्या नहीं है, तो उनके plan वेगों का अनुपाद ग्याद कीजिए, अभी हमने discuss किया था, कि अभी आप क्या दे रहे हैं, दो planets के हमारे पास radius P है बच्चों, और कौन सा Z है, जब R और जी दोनों दे रखे हैं, तो आपको वोई formula यूज़ करना पड़ेगा, जिसमें इतनों आजाएं, तो आजाओ साब, जैसे यह V, escape speed कितना था बो, root of 2gr, आप कोई समस्या नहीं है, मैं लिको इसको V1 या V2, या V, A upon VB, यहलो साब, V1 और बाई V2, इस इकल टू, root of, कितना, G1 बाई G2, G1 बाई G2 है क्या बच्चो, K2, into क्या है, R1 बाई R2 कितना है, K1, यलो हो चुका है तो caution, तो दोनों की escape speed का ratio कितना है, root of K1 into K2, root of K1 into K2, अगर, अब यह question आपको formula से करना ही है, आप physics punch से इसमें caution करेंगे, तो definite truth से, मेरा यह मानना है कि, जो 20 हमने आपको punch दिया है ना, अगर उनको अच्छे से concept के साथ आप कर लेते हो ना, तो NEET में इनके आसपास ही प्रस्चन आते हैं, बाहर से question नहीं आते हैं, पर सर्त है, कि जो concept इसमें काम में लेगे हैं, वो सारे आप करने चाहिए, चलो, बढ़ते हैं question 10th पर, और question 10th क्या कर रहा है, देखो, यदि एक उपगरह में, परिभर मनकाल कितना T है, परिभर मनकाल गूम रहा है, उसका दिरखा है समय कितना capital T, तो गतिज उर्जा 99 से किसके अनुकर्मानुपाती होती है, चलो, देखो इसको भी, मान लो, यह कोई एक प्लानेट है, इस प्लानेट की चारों तरफ, यह कोई उपगरह मूँ कर रहा है, इसका मास मान लो capital M, यह distance मान लो कितनी small r, और यह मास कितना है, small m, यह इसकी चारों और मूँ कर रहा है, और इसकी orbital speed कितनी है, V, जानते हो आपने पढ़ा होगा, satellite, तो उसमें जो V होता है, वो कितना होता, देखो, root gm by small r, तो आप यहां से देख पा रहे हो, कि जो इसकी orbital speed है, किसकी, satellite की, वो किस पर depend कर रही है, किस पर depend कर रही है, गोर करें आप, यह मास किसका, मास वो प्लानेट, बट यह जो orbit की radius है, उस पर depend कर रही है, आप radius को बढ़ाएंगे, तो इसकी speed कम हो जाएगी, gm तो constant है, तो बदल नहीं ना पर, तो इससे आपने क्या देखा, इससे हम यह देख पा रहे हैं, कि V है proportional to 1 upon root R, V वा proportional to 1 upon root R, कोई समय से आनी, यदि इसका square कर दों बच्चों, तो V square proportional to कितना हो गया, 1 by R हो गया, यहां तक वो समय से आनी है, पर आपको इस में क्या देरका है, यदि एक satellite, जिसका परिभर मनंकाल कितना capital T है, तो kinetic energy किसके समानुपाती है, वो आपको देखना है, तो आप देखो, कि मैं आप से पूछों कि, इसकी speed किती V है, mass इसका small M, तो बच्चों से kinetic energy कितनी आई, K बराबर, half, M V square, अब देखो, ये किसके समानुपाती है, V square के, और देखो, V square किसके समानुपाती, one upon R के, yellow one upon R, अब R कैसे, time period पे depend करती है, तो आजाओ किस पे, K plus low पे, आप जानते हैं, K plus low के according, time जो है, या time period है, उसका square, वो इन दोनों के center के बीच की distance है, उसकी power 3 के होता है, directly proportional, तो R की power 3, जब T square के proportional है, तो R बच्चो किस पे depend करा, T की power 2 बटा 3, बस, अब इस R के स्थान पे, आप क्या replace कर सकते हो, तो अब आजाओ line पे, के, जो की proportional था, one upon कितना R के, और इसके स्थान पे, मैं क्या जिसना हो, तो 1 upon R है, तो 1 upon कितना, यह है बच्चो T की power 2 बटा 3, इसको अपन यहां से लेगे ऊपर, तो power के उज़ेगे minus, तो dependence चेक कर लो, के है proportional to T की power minus 2 by 3, तो option देखो, यह आपका fourth option हो गया, बहुत ही पहरा प्रशन है, सारे प्रकार की चीज़ें इसमें involve हो रही है, किस तरह से इसकी speed R पे depend कर रही है, फिर R कैसे T पे depend कर रहा है, और फिर के किस प्रकार से T पे depend कर रहा है, बिल्कुल mix होने के बाद का question है, ठीक है, चलो, फिर बढ़ते हैं question, 11th पे, 11th question, क्या करा रहे हो, एक उपगरह को पर्तवी के चारों और R तरजा की वर्तिक अक्षा में प्रेक्सेपित किया जाता है, और दूसरे उपगरह को 1.02 R तरजा की वर्तिक अक्षा में प्रेक्सेपित किया जाता है, तो दोनु उपगरहों के आवर्द कालों में percentage chance कितना है बिलकुर सही साथ ए सेटलाइट इस लांच इन्टो ए सर्कुलर ओर्बिट ओफ रडियस केटल आर अरांड आर्थ वाइल ए सेकंड सेटलाइट इस लांच इन्टो एन ओर्बिट ओफ रडियस 1.02 आर दो सेटलाइट हैं दोनों की रेडियस कैसी हैं डिफरेंट है रेडियस कौन सी सर्कुलर पाथ की अब सुनो जैसा कि आप जानते हो इसमें के प्लस लोकिय अकोर्डिंग जो टाइम पीड होता न उसका स्कुएर किस पर डिपेंड करता है जो रेडियस होती है उसकी पाउर कितनी थ्री वाई टू पर हो सभी बात है सोरी वापिस देखें हैं अपन मान लो यह कोई प्लानेट और इसकी चारूं और कोई स्मोल एम मास का सेटलाइट है वो मूग कर रहा है जिसका पाथ कैसा होता है पन जानते हैं उसकी और्बिट कैसे होती है elliptical होती है अब यह मास स्मोल एम है इसकी चारू तरब मूग कर रहा है यह मास कीतना कैपिटल एम है तो क्रिशन क्या कर रहा है आप जो उपर रहा है पर्थवी की चारों थोड़ी सी उससे ज़ादा है, आर की ट्रम में, पर शेतो आर बहुत बड़ा होता है, इसलिए ज़्यादा है डिस्टेंस, पर आर की ट्रम में आपको कैसा फिल हो रहा है, यह हलका स्टेंज है, कोई दिकत नहीं है, अब यह फर्स्ट सेटलाइट है, यह कौन सा आपका पाउर 3, मैं यहाँ से निकालता हूँ T, तो T हुआ पर पर पोर्पोर्शनल टू आर की पाउर कितना 3 बाई 2, अब चुँँकि आर की ट्रम में बहुत कम चेंज आए, इसलिए इसको अपन बदल लें किसमें फ्रेक्शनल चेंज में, और फ्रेक्शनल चेंज के बाद इसक इसमें इसकी पाउर किती तो 1 है न, तो मैं इसको लिखों बच्चो, डेल्टा T अपॉन T, इन्टू कितना 100, इस इकल टू, इसको अपन यहाँ से आगे लें, 3 बाई 2, इन्टू कितना, यह डेल्टा R बाई, आर इन्टू 100, यह क्या है, परसेंटेज चेंज इन टाइम प कर दू, 1.02 R में से R को मैनस करता हूँ, तो कितना 0.02 R बचा, तो इसको लिखों देखों, अब मैं, 3 बाई 2, इन्टू इसकी वैल्यू देखों कितनी आई, यह है 0.02 R, अपॉन R, इन्टो 100, R से R कैंसिल, R से R कैंसिल, इस 0.02 को हम करें, 100 से मल्टीप्लाई तो कितना हो ग यानि इन दोनों को आपर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो 2 हुआ, और 2 से बचो 2 कैंसिल हो गया, तो आपका आंसर आ है कितना, 3% क्या वा, 3%, कोई इशो नहीं है, देखो आंसर कौन सा है, यह लो फॉर्थ, हो गया इजिली, अब यह सब कॉंसेप्ट हैं, इस भी कुश्चन आते ही रहते हैं, इससे आप बच नहीं सकते ही, तो करने ही पड़ेंगे बचो, ठीक है, बढ़ते हैं कुश्चन, नेक्स्ट प कर लें, क्युश्चन कर रहा है, suppose the gravitational force varies inversely as the nth power of distance, तो इस पहले line का, अगर मैं लिखो result, तो कि करा है कि force जो है, वो distance है, उसकी nth power के inversely proportional है, यदि इसको ऐसे लिख दो मैं, क्या f बराबर कितना k upon r की power n, कोई समश्चा नहीं है, सही से लिखा जा रहा है, ठीक है, first line का result आपने लिख दिया, then the time period of a planet in circular orbit of radius capital r, round the sun will be proportional to, अब पूछा है, कि जो time period है उस satellite का, वो किश्च परकार से depend करता है, तो circular motion जहां बर भी आती है, हम तो यह जानते हैं, रेखो, कि मान लोगी कोई था, planet, इसके around कोई satellite move कर रहा है, circle motion कर रहा है, इस पे लग रहा है, center की तरह परकार फोर्स, अगर मैं इसको पढ़ता हूँ, अर्थ की respect पे, तो मैं कहता हूँ कि इस पे लगा जो gravitation force है, वो क्या परदान करता है, वो इसको centrifugal force परकारता है, यह साथ गुमते पढ़ता हूँ, तो क्या लगा दूँगा, centrifugal force centrifugal force तब ही आप apply कर पाएंगे, जब आप इसके साथ रहते वे study करते हो, बिल्कुल अलग इस सिखानी होती है, बहुत important concept है आपके physics का, अब सुना देखो, यहाँ आप से पूछा है time period, तो अगर मैं इसके साथ रहते वे study करता हूँ ना, तो मैं क्या करता हूँ, अंदर तो तो जो चाहिए वो ले लो बस चिदे से, जदा एक बार फिर convert करते हो, बाद में पहले V निकालते हो, फिर T निकालते हो, ऐसे मत करो, यदि आपको यहाँ निकालना है time period, तो आप जानते हैं देखो, मैं लिखो इसको mr omega square, इसको बदल लो आप यहीं परी, कितना mr, यह वा क इतना 4, 5 square upon T square, यलो, तो इसमें time period में आपका force आगया, अब साथ move करते हैं, मैं study करता हूँ, जितना force इसके अंदर उतना force कैसा भार है, यह आप इसे बैलेंस कर रहे हैं, इनको आप बैलेंस कर दो, तो बैलेंस आप इसको करेंगे, तो देखो, अपने पास value आई, क्या कि K upon R key power N is equal to, यह हो गया आपका, M R, 4 pi square by T square, आपको T पूछा है, इस T को अपर ले जाओं, बाकी सर्द ले जाओं, और मुझे सर्फ T की R पे डिपेंडेंस चेक करनी है, तो देखो, इस से मैं solve करता हूँ, तो मेरे पास T square किसके proportional है, यह R key power N है, यहाँ पे R है, दोनों इस से मैं तो N plus 1 हो गया, यहाँ यहाँ R key power N plus 1, बस, यह तो है, यह आपको इसमें find करना होता, कि time period, तो यह किस पे depend करेगा, R key power N plus 1 by 2, और इसमें सिधे प्रसन आ रहे है, लास्ट यह या इससे पहले वाले नीट में question आ रखा है, उसमें देर रखा है, कि अगर force, जान अगर force F, proportional to R key power minus 5 by 2 है, तो उस condition में, time period R पे कैसे depend करेगा, तो देखो, यहाँ अपने पास N कितना में इसको ऐसे लिखता हो ना, 1 upon कितना R key power 5 by 2, तो हमारे पास N कितना आ गया, यह हो चुका 5 by 2, इसको put कर दो, solve कर दो बस, पर इसमें धान देना, यहाँ question में dependence आपकी V की साथ पूछ सकते हैं, उमिगेंगी पूछ सकते हैं, जो पूछे वही, मालो मैं लिको नहीं, हाँ V की रूपे, तो M वीश कर रपोन R, V की रूपे निकाल लोगा, जिसका पूछे उसी पर काम करना है, अब चलते हैं, इसके answer देख लेते हैं, क्या है, तो बताओ, क्या है इ और यह हमें याद रखना चाहिए, इस पर समय हमें जाया नहीं करना चाहिए, वैसे जोड़ी बातें बहुत शांदार हैं, जो बताओं आपको मैं देखो, कि मालो, यह आर्थ है, आर्थ की सरफेस से मैं किसी object को दे रहा हूँ, projection velocity, यह जो velocity है, Vp, मैं इसको ले रहा हूँ K into VE, K यहाँ पर कोई constant है, हो सकता है कि यह का मान कितना A के बराबर हो, एक से कम हो, इस तरह से value हो सकती है, तो अगर मैं यहाँ इस Vp को देता हूँ, और Vp के रूप में, जो अब इसमें जो H आएगी, वो अपन यहाँ फैंड कर लें, आप देखो पूरी प्रोसेस है, mechanical energy का conversion apply करके आप इसका H निकाल सकते हो, तो जो H हमें यहाँ मिलेगी, जो H यहाँ मिलेगी हमें, वो है कितना Vp square upon कितना VE square minus कौन सा Vp square into R, यह आपको value मिल जाएगी, अब इस formula में, अगर आप Vp के स्थान पर क्या Kve put करोगे, अगर मैं इसको ऐसे put कर दूँ, ऐसे करने पर जो आपको value यहाँ मिलेगी H की, वो मिलेगी आपको कितनी K square into R upon कितना 1 minus K square, अब यह H है क्या, अर्थ की surface है, इसी में अगर center से distance हो, तो उसको अपन small R की रूप में लेते हैं, उसकी रूप में गयाद करेंगे, तो H है, तो मैं R अगर निकालता हूँ, वो है कितना R plus H, इ मेरे पास value आती है, यही आती है, वो आती है कितनी R upon 1 minus K square, हम सब को यह जो formula है, small R वाला, center से distance का दो, यह तो था आपका answer यह है, पर अब इसकी जो need है exam के लिए, वो बहुत important है, उसके लिए आपको center से distance का formula बहुत easy है, कितना R is equal to capital R upon 1 minus कितना K square, अब इसमें K क्या है, आप use करके क्रिशन सा वो solve कर सकते हो, बड़ा काम का है, अब देखो इसमें, यहां तीन case possible हो सकते हैं, यही के कमान एक से कम है, यह के कमान कितना है, एक के बराबर है, के कमान कितना एक से जादा है, यही के कमान एक से कम है, तो appropriate formula काम आ रहे हैं, क्रिशन साब कर लीजेगा यहां इस case में कभी भी object अर्थ की gravity limit को cross नहीं करेगी परन्तु के अगर एक है तो just क्या है यह escape mode में है अर्थ की gravity limit को ठीक cross करने वाली है पर निकलने के परसाथ उसकी speed कितनी 0 है बर यह जो आना k is equal to sorry k 1 से ज़दा होने पर इस case में क्या होगा कि मानलो यह इसकी gravity limit है यहां g कितना है 0 है इसी को हम बोलते है infinite तो अगर आप यहां से इस body को throw कर रहे हैं जिसकी speed कितनी है k more than एक वाली है तो अब देखो infinite को पार करते समय अब इस object के पास या escaping body के पास non zero speed होगी यानि अब यहां इसको cross करने के ठीक बात उसके पास एक speed है जिसको मैं कहरा हूँ V infinite पर बेटे जी वो है कितना non zero है अब यहां पर पूरे case में आप देखें तो हमारे पास 3 speed है कौनसी एक escape speed एक velocity of projection और एक कौनसी infinite को पार करते समय speed है यह कौनसी आपकी V infinite अब यह तो उपता है कि आप यहां जो speed देते हो वो मैं समसे बड़ी होती है अब इसमें पूरी process है उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ यहां मैं कहरा हूँ कि 3 मेरे पास speed है एक तो कौनसी VP है एक कौनसा है V infinite और एक है बच्चो कौनसा V E हम VP दे रहें उसी का हिस्सा कुछ यह है और कुछ remaining part से बहार निकल रही है तो definite है VP का मान V infinite से बड़ा होगा इससे भी बड़ा होगा तो याद करने के लिए आप ऐसे कर लो कि VP जो है उसका square है वो कौनसा V infinite का square प्लस कौनसा V आपका मैं कर दूँ कौनसा V यह E के square के sum के बराबर है यह formula अच्छे से काम में ले लो और persistence करो यहाँ आपको निकाला V infinite तो क्या करें इसको इधर ले आओ तो VP square मैनस कौनसा V e square और फिसका root कर दो तो भी आपको infinite आजाएगा बहुत सिंपल सा है तो यह चीज़ें आपको आने चाहिए तो अब answer देखें है अपन आए सतैसे मैतम उन्चाएए सरफेस से उन्चाएए कितनी थी सतैसे उन्चाएएए थी case square r upon 1 minus case square यह लो पूछता कि center से कितनी है तो उस case में उसका यहाँ पे कोई answer नहीं दे रखा है पर answer क्या था r upon 1 minus case square फालो कहीं कोई समय शानी है आराम से इसको आप solve कर सकते हो तो अपने equation करा कोई सा 13 अब बढ़ते हैं आगे 14 14 क्या करा देगो एकन माद्दे इस्तिती से सरल आवर्थ गती कर गती आरम करता है यदि इसका आयाम कितना a है आवर्थ काल कितना t है तो वह समय जिस पर इसकी चाल अधिक्तम चाल की आदी होने पर जिस पर इसकी चाल maximum speed कैसी आदी है तो विस्तापन कितना होगा विस्तापन कितना होगा तो देखो इसमें भी मैं एक चीज़ आप बताऊं जैसे जो simple harmon emotion होती है उसका जब आप पढ़ते हो geometrical representation तो हम क्या मानते हैं कि कोई particle है मानलो कि कोई particle है यहाँ पर आप यहाँ लगा दो कोई source of light light इस पे यहाँ ऐसे गिर रही है मानलो और इसका जो diameter है वहाँ लगा दे हैं अपन क्या है कि photographic कोई प्रेट लगा दे हैं यहाँ ऐसे मानलो कि यहाँ इस परकार कि अपन कोई विवस्ता कर दें जिसे कि इस particle गयी पर जैसे पर यहाँ से निचे आ रहा है तो इसकी यहाँ वापिस का नीचे आ गई पिर यहां से यहां गया तो अच्छा है इसकी यहां से यहां गई पिर यहां से यहां गया अच्छा है यहां से यहां चली गई तो यहां मैं दो चीज़ शो कर रहा हूँ एक तो है इसमें प्रोजेक्शन एक का इसमें जो motion of object आप ध्यान देना यहाँ पे particle तो क्या शो कर रहा है circular motion बट इसका जो projection है इस diameter पर वो यहाँ पे देखो particle जा रहा है आ रहा है पिर जा रहा है और आ रहा है यहाँ जो इसका projection है वो क्या करता है वो simple harmonic motion show कर रहा है particle show नहीं कर रहा है और यह सिर्फ geometrical समझने के लिए अपने इसको तयार कर रहे हैं अब यहां जैसे मैं start करता हूँ इस पे motion इस point से तो आप इसमें angle स्यों करते हो तो मालों यह 0 degree का है इसको मैं कर दूं कितना यहां ठीक mid वाला कितना 30 का फिर 45 है 60 है 90 है फिर आप यहां 120 है 135 है 150 है कितना 180 है वापिस 210 है 220 है 240 है 270 है 300 है 315 है 330 है और कितना 360 है एक पूरा चकर हो गया अब जोंकि simple harmonic motion शो कौन कर रहा है particle मैं उस particle की जो motion sorry यहां कौन कर रहा है इसका shadow इसकी चैया कर रही है मैं उसको यहां थोड़ा सा अलग रूप में ले रहा हूं यह बन गया complete cycle मैं इस motion को चूंकि है तो state line पे यहां जो इसकी projection है वो कहां motion कर रही है इसकी चैया कैसे motion कर रही है state line पे पर उसको समझने के लिए मैं ऐसे कर रहा हूं कि पहले particle जा रहा है फिर particle वापिस आ रहा है फिर इस तरह गया और फिर वापिस यहां गया यह है इसका complete cycle है इस एक complete cycle में आप देखो एक पार्ट इसका बता रहा हूं यह 0 degree का एंगल है यहां मालो कितना 30 degree यहां कितना 40 यह 45 यह 60 और यह कितना है 90 degree यहां इसका displacement कितना x equal to 0 है यह कौन सा है x equal to आपका plus का a यह amplitude है और यह कितना है x is equal to minus का a तो यह plus a से minus a की बीच क्या कर रहा है simple harmonic motion शो कर रहा है particle यहां से गया वापिस आया वापिस आया तो अगर यहां से पन स्टार्ट करते है particle motion तो यहां से जाकर कि वापिस आ रहा है तो आपको साफ नजर आ रहा है यहां एक cycle में इसने total distance कितनी कवर करी देखो यह यहां से यहां तक कि a है तो 2a 3a और 4a distance traveled by particle कितनी 4a है बट इसका displacement कितना बच्चो जिरो यह भी जानते हो आप कि एक cycle को पूरा करने में कितना समय लगता है capital T लगता है इसका मतलब यह तो पता लग गया आपको तो यहां आगे दो question ओर आएंगे मैं उसको पहले discuss कर रहा हूँ यहां आपसे यहां पूछे ना कि एक चकर में travel distance कितनी 4a पूछे एक चकर में travel आपका displacement कितना शुने अब यह पूछे इसमें कि average velocity कितनी है तो average velocity होता है कि displacement upon time तो displacement 0 हो गया ना तो विस्तापन के सुने होने से इस particle की average velocity कितनी शुने है बट average speed वो होती है distance upon time तो इसमें वो बड़ा अच्छा caution है कि average speed अपन निकालते है इसकी V average तो वह अच्छो कितनी होई वह है इसका total distance कितनी है 4a upon कितनी t 4a upon t इसको आप और convert कर सकते हो 4a t कितना बार 2pi upon omega ओमेगा को उपर जाएं यहां इसको उड़ा दो कितना 2 से तो हमारे पास इसकी value कितनी है रेखो 2 omega upon pi 2 upon pi into omega sorry यहां पर एक value a भी था ना यह a हो गई और a into omega क्या होता है वी maximum वी maximum इसको आप और 6 को रोगे 2 upon 3 को 2 upon pi को तो यह करीब करीब कितना 0.63 और यह हो गया वी maximum इसका मतलब एक चकर में इसकी average speed कितनी है वो है 0.63 वी maximum हो गई बिलकुल और यह कई बार question पूछा है तो यहां से पर कई questions के answer निकालने वाले हैं देखो अब हमने कहा 30 दिग 45 पर आप जानते हो कि x यहां 0 है यहां कितना आप जानते हो a by 2 यह कितना a by root 2 और यहां पर आप लिखते हैं क्या root 3 a by 2 यह इसकी total displacement है मैं इसको क्यों कर रहा हूं देखो मैं यहां पर कई questions आप से देखो share कर दूँ अगर मैं यहां लिखो displacement y equal to a sin theta और अगर लिखो यहां पर velocity v तो क्या करते हैं आप a omega cos theta सही है आप इसमें इसका solution भी find कर सकते हो देखो यह कर दूँ यहां पर f कितना minus का omega square into a sin theta सही है और इसमें यह a sin theta क्या होता है y तो minus का omega square into y जो कि shm की एक सामाने complete शड़ होती है उसको पूरा कर रहा है इसका मतलब यहां पर जो अपन conditions लेते हैं वो fulfill हो रही है बास सही है अब आओ जेखो हमने कहा कि y is equal to a sin theta है तो theta की तो value put कर रहा हूं मैं जब मैंने यहां पर 30 use किया तो sin 30 किता 1 upon 2 तो ay 2 हो गया 45 किता upon root 2 तो मैंने only यहां value put कर रहा हूं अब आप समझते हैं कि इस पूरे 1 4 cycle में angle आपने यहां तक लिए उसके बाद भी अगर angle मैं लिखो देगो 90 यह 120 यहां लिखों किता 135 यह किता 150 यह आपका 180 उसके बाद इस तरफ भी वैसे आएंगे पर यहां पर इस तरफ displacement कैसा देगा negative यह विस्तापन हमेशा mean position से मापा जाता है इस तरफ हमेशा कैसा positive है इस तरफ हमेशा कैसा negative है अब सुनो हमारा question क्या था वेलोसिटी का तो वी क्या बच्छो ए ओमेशा कोस थेटा है अब थेटा की value put करते ही आप आसानी से question कर सकते हो हमारा question क्या था कि जहां पे इसका displacement a by 2 है वहां पर इसकी velocity कितनी है तो इस point पे आप देखो यहां पर वेलोसिटी कितनी हैंगी तो angle अपने पास किता 30 था तो कोस 30 किता root 3 by 2 होता है तो a omega into किता root 3 by 2 आराम से इस question कर सकते हो अब यहां तो और भी है potential energy भी आप इससे लिल कर सकते हो तो आगे इसको अपन लेंगे अभी इस question को अपन complete करते हैं तो आएए next question में तो next question पे आते हैं question 15 पढ़ें पढ़ लिया तो कितना हर question देखो हर में अलल concept है इसलिए पंच नाम रखा इसलिए आपके लिए question है दो सरल आवर्थ गतियों की समीकरने आपको देर रखे हैं a sin omega t minus का alpha, b cos omega t minus का alpha तो इन दोनों के मद्दे कलांतर कितना है face difference तो आप जानते हैं जितने भी trigonometric function है उसका जो आधार है मूल है उसकी जो माता मानलो कौन sign function है जड़ जिमाख खराब करने की बजाए simple ध्यान रखा करो जब भी आपको निकालना हो face difference तो सारे परकार के जो भी trigonometric function है उसको plus sign में बदल लो या plus cos में बदल लो या minus sign बदल लो पर होने ची सारे a जैसे हमारी समझ इतनी कहती है कि अगर sign में बदल लें तो हम question को कर लेते हैं यह तो है fix कितना y equal to a sin omega t minus का alpha या कितना y equal to b cos t minus का alpha तो इसको देखो y तो पढ़ा है यह लिखो में कौन सा y days दूसरे वाला वो है कितना b cos को बदल लें किसमें sign में तो sign ये लो साब omega t minus का alpha प्लस कितना pi by 2 ओकी अब दो लों कैसे हैं plus sign में ये भी plus sign plus sign उसके इसमें ये phase किसकी है y की और ये y days की phase कौन सी ये है जिसका अपने कालते है phase difference तो इस phase गठा दो इसको ये इससे cancel तो बचा कितना pi by 2 यानि y days की phase कितनी है y वाले की phase से pi by 2 कैसा leading phase है आगए है तो इसमें इसकी phase leading है कैसी है ये lagging है पीछे ये कौन सा अगर गामी कौन सा पस गामी है तो आपका आंसर कौन सा थड़ा आ गया ठीक है ओके नेक्स कौशन देगो अगला कौशन है कि एक करण वर्थ की परिदी के along नियत कौनी वेग से गतीशिल है तो निमिन लिखित में से कौन सा कतन सत्य है अभी हमने डिसक्स किया था कि कोई particle जब circle पर move कर रहा होता है तो जो उसका projection होता है कि उसके diameter पर वो क्या करता है simple harmonic motion तो आपका इसमें answer क्या ना चीए या तो कोई फालतो है ने ना किसी भी एक व्यास पर कणके पत का प्रक्षेपन यानि projection जो है वो simple harmonic motion शो करता है जिसके spell है कर चुके है बढ़ते आगे जिस है आप two simple harmonic motions are represented by the equation y यह है तुसरा आपको दे रखा है y the phase difference between two particles is यहाँ भी phase difference पूछा है वो ही बात हमने कहा था जब भी आपको निकालना हो phase difference जो आपके function है वो होने कैसे चे प्लस sign की रूप में यह already प्लस sign की रूप में है यहाँ कौन सा कोस की रूप में है चलो इसको ल point one sign फिर है यह pi t plus इसको बदलो एंगल pi upon 3 कितना होता है 60 degree और दूसरा y2 है बच्चो काँछा point one और यह कोस को बदलो sign में sign pi t और कितना प्लस pi by 2 यानि 90 degree अब सोचो ज़रूत नहीं सोचने की इसकी phase कितनी है pi t plus 90 कितना pi t plus 60 दोनों कैसे है sign में है plus में सारी सर्थे अपने पूरी कर ली है अब के वल आपको phase का difference करना है इस phase में से घठा दो इसको तो 90 minus 60 कितना है 30 pi by 6 pi by 6 आंसर हो गया कोई समय से आ नहीं है कर लेंगे आजाओ next question में तो next question आपका है यदि एक कंड का विस्तापन समय कंड दे रखा अपने को x कितना 3s हैं 2t plus 4 cos 2t तो आयाम और इसका अधिक्तम वे ग्याद कीजिए बहुत प्रशन है और इसको जो AC हम लोग पढ़ते हैं न AC वहाँ पढ़ते हैं पर phaser diagram उससे समझेंगे तो आपको इसका अच्छे से आनद आएगा कृष्ण को आप सही समझ पाएंगे तो आप वहाँ पढ़ते हैं आप पढ़ते हैं कि AC में AC current और voltage हैं कैसी scalar quantities हैं पर वहा अच्स हमारे पास थी सांट टूटी है फिर कितना four cost टूटी है यानि यह तरह से दो सिंपल हार्मोनिक मौसन का सुपर इंप हो जाए अधर उपन है यह first second दोनों की frequency कैसी से सेम है जो इसकी सर्थ होती है अच्छा अब सुनो यह first है अगर इसको अपन बनाएं मान लो यह x axis जो first है कितना x इसको first मान रहा हूं मैं 3 sin 2t आपने पढ़ा फिज डियाग्राम में तो 3 तो मान लो 3 के equal मैं मान लो एक वेक्टर जो कितना अगर मैं यहां मानता हूं 0 t 0 तो t समय पे उसका angle कितना 2t यह लो साब यह 2t angle पर 2t angle पर यह कोई वेक्टर है इसकी length कितनी यहां पर 3 है समझे फिर कितना 4 cos 2t अब पहले ही चेक करो कि 4 cos को बदल लो किसमें sin में तो कितना 4 sin 2t प्लस कितना pi by 2 यानि जो इसकी phase 2t है उससे भी कितना 90 आगे इससे 90 आगे यह 90 दिर आगे पर इसका 3 तो यह कितना यह इस तरह से हमारे पास दो बन गए simple harmony motion जिसमें इसका कितना है 3 यह कितना है 4 यह कितना 2t angle पर यह कितना 90 अब इसका total angle कितना है 2t प्लस pi by 2 है अब जोंकि हमने इस 3 और 4 को as a vector treat किया है तो ऐसे में इन दोनों का resultant जो अपने निकालते हैं amplitude A कौन सा R वो कितना है देखो इसका square का root कर दता हूं तो हमारे पास इसका answer कितना है यह हो गया कितना 5 बोलो इसका square अब देखो अगर मालोई इसमें यह होता ना यहां कर दो क्या A यहां कर दो कौन सा B इसके A और B होने पर A R कितना आता root of A square plus B square कोईश्यों नहीं है अब सुनो जो इसका resultant है वो इस वा कौन सा आपका A है कौन सा B है तो मैं यहां इस angle को अगर 5 मान लूँ इसके 5 मानने के परशाद इसका हम निकालते हैं 10-5 तो बच्चो 10-5 हमारे पास कितना है यह इस अपान दिस यह नहीं एतरे से हमारे पास यह यह कौन सी है यह मान लो A और B तो A हो गया B upon A आ गया इससे 5 आई निकाल से तो 10-B upon A आप देखो जो इस प्रकार की दो सिंपल हार्मोनी मोशन का सुपर इंपोस था जिसमें दोनों के सुपर इंपोस होने के पर साथ तो इसका बना एम्रीट कितना 4-5 हो गया अब आपको ध्यान है यह इसका ओमेगा नहीं गया बई तो इस पूरी equation का हमें ओमेगा मिल चुका है कितना 2 इसका हमारे पास AR कितना है 5 तो जानते हैं इसकी V maximum कितनी होती है A into omega तो A बच्चों कितना 2 into 5 कितना 10 10 meter per second इसकी है maximum speed पर अगर मान लो जैसे हमने यह first SHM यह कौन सी second लिखा तो इसकी दोनों के superimpose होने के बाद जो net बनेगी उसकी क्या ल इकल टू AR साइन 2T प्लस यहां मैं क्या लिखने वाला हूँ 5 अब इसकी डिवल्यू क्या बन देगो AR तो कितना वाँ अगर A और B की रूप में है तो कितना A स्क्वार प्लस B स्क्वार का रूट और साइन कितना 2T प्लस यहां 5 कितना लिखोगे यह 10 inverse B upon A इस तरह से आप इस question को करेंगे तो अपना answer इसमें क्या आएगा उच्छा है आयाम कितना है भई 5 और maximum speed कितनी है 19 में देखो कि 3 पिंडूं के कौने वे कितने हैं ओमेगा 1, 2, 3 हैं उनकी साफिक्स आयम कितने हैं A1, A2, A3 यदि सभी 3 पिंडूं के मास कैसे equal हैं और अधिक्तम वेक भी कैसे समान हैं तो इनका relation क्या है यह तो बहुत सरल सा कौशन हो गया ना तो V maximum सारूं के सेम है तो कितना सब बराबर है अगर इसको अपन equal कह रहे हैं तो पहले का कितना A1 ओमेगा 1 दूसरी का भी कितना A2 ओमेगा 2 थर्ड का भी कितना A3 और ओमेगा 3 यह तो सरल सा कौशन है इसमें तो ज़र टाइम की आउश्रिक्ता ही नहीं है इसका आंसर हो गया बढ़े आगे आओ कुशन 20 क्या है किसी कण का सरल आवत गती में तौण होगा आलवेज जीरो आलवेज कॉंस्टेंट मैक्सिम एड़ दा एक्स्रीम पोजिशन मैक्सिम एड़ दा इक्विलिब्रिम पोजिशन अभी हम पिछे तो कुशन साथ 18 वाले में डिसकुस क कर रहे थे वहां थोड़ा टाइम अधिक लग रहा था किसंस कम हो रहे थे इसलिए मैं वहां से थोड़ा सा आगे निकल गया था तो इसमें देखो आप कॉशन में कि सिंपल हार्मोनिक मोशन में जो होता है सेलरेशन एफ वो है माइनस का कितना ओमेगा स्कॉर इंटू एक् पार्टिकल है एक्स इकॉल टो जिरो यहां इसका आपन कहते हैं एक्स्ट्रीम फिर वापिस पार्टिकल आ रहा है फिर यहां से वापिस आ रहा है तो यहां था हमारे पास एक्स इस इकॉल टो प्लस ए और यहां कितना है एक्स इस इकल टो माइनस ए सही है तो आगे बढ़ तहा कुश्चन पर वापिस बेक आ रहा हूं देगो कि किसी कंग का सिंपल हार्मोनिक मोश्चन में असलिरेशन कैसा है हमेशन जिरो गलत आलवीज कॉंस्टेंट गलत मैक्सिमम एड़ एक्स्ट्रीम पोजिशन बिल्कूल सही है मैक्सिमम एड़ एक्विल पोजिशन बहाँ जिरो होता है तो सही आंसर कितना आएगा इसका थर्ड कोई समझा नहीं है बढ़ें आगे देखो यहां कॉश्चन आपका है कि सिंपल हार्मोनिक मोश्चन में एपार्टिकल एग्जगेटिंग सिंपल हार्मोशन विद एअंप्लिट्यूड ओफ पॉइंट वन एम तो किश्चन में देखो इसका जो एंप्लिट्यूड है ए वो है पॉइंट वन मीटर एट ए सर्टेन इंस्टेंट वैन इस डिस्पलिशमेंट इस यानि इसका आप उदे रखा है आक्ष वो कितना रहेगो पॉइंट जीरो टू मीटर और इस डिस्पलिशमेंट पर इस असलेशन इस पॉइंट फाइप यानि इस अक्ष पर इसका एफ यानि तो वन जो इसका है वो आपको दे रखा है पॉइंट फाइप मीटर पर सेकंड स्कॉर और आप से पूछा है तो इस पार्टिकल की अधिकतन स्पीड कितनी वो आपको निकालनी है तो आओ साब हमें निकालना है वी मैकसिमम वो होता है क्या है एंटू ओमेगा ए हमारे पास ओलर डी हमारे पास यह नहीं है अब देखो अपन जानते हैं किसी पार्टिकल में जो उसका सलरेशन है उसका अपन निकालते हैं मैगनिट्यूड वो है कितना ओमेगा स्कॉर इंटू क्या है अब इस प्रिशन में आपको एफ दे रखा है इसमें एक्स दे रखा है तो इससे अपन ओमेगा निकाल सकते हैं अब इसकी value put करो देखो, एक के अधर रहे हम लोगों गो 0.1, root of f.5 upon x कितना देखो, 0.02, 0.02, अब इसकी थोड़ी से basic mathematics है, अगर मान लो, मैं इसको, ये 0.02 अना, इसको start करने के लिए, अगर मैं इसको 100 से कर दो multiply, यहां करों इसको 100 से divide, तो 0.02 को 100 से multiply करती क्या हो चुका है, 2, सही है, तो अब बताइए, 50 upon 2 कितना 25, उसका root कितना 25, कितना root हुआ, 5, 0.1 को 5 से multiply कर दो, कितना 0.5, तो राइट आंसर कितना हुआ, 0.5, mathematics तो इसकी basic वो भी neat की बच्चे के जैसी होनी चाहिए, ताकि गलती होने की chances बिलकुल जिरू हो जाए, बढ़े हांगे question में, आओ, question 22, ये है, if a body is executing simple harmonic motion, then, ये दि कोई particle simple harmonic motion कर रहा है, तो कहरा कि अंतिम सेरे पे कोल उठ जा कैसे सुनने होती है, अपने जानते हैं, simple harmonic motion में, total जो उसकी energy है, वो कौन सी है, potential plus kinetic, और वो तो हमेसा constant रहती है, वो तो हमेसा constant है, आप जानते है, extreme पे पूरी कौन सी है, potential, और यहां नीचे कौन सी होती है, mean position में purely होती है, kinetic, अगर अगर अपन यूग किता मानते हैं, पहले जिरू मानते हैं, और सिर्फ वो आपस में कैसी connect होती है, energy, तो यह तो गलत है, कि अंतिम सेरे पे कुल कितनी हैं, शुनने है, गलत बिल्कुल है, फिर करा कि सामय अवस्ता की स्थिपर mean पर cool उर्जा potential की रूप में होती है, नहीं, वहां तो सारी कैसी होती है, कैनेटिक होती है, और सामय उस्ता की स्थिपर कुल उर्जा गतिस की रूप में बिल्कुल सही है, mean position पर, जैसे मालों simple problem होता है, तो यह इसकी extreme, negative extreme, mean, positive extreme, तो जो extreme बाले point आप वहां सारी potential में हैं, यहां सारी कौन सी kinetic, तो यह जो यहां है, यहां x कितना 0 है, तो यहां सुनना देगो, अगर इसको अपन थोड़ा सा समझें कि सुनगो, तो जैसे यह x is equal to 0, यहां x is equal to कौन सा आपका plus का a, और यह मालों कौन सा x is equal to minus का a, जब particle यहां इस तरह से motion पूरे की सारी कहानी इसमें ही जुड़ी भी है, अक्स की 0 होने पर आप निकालते हैं, इसमें f force equal to minus का कौन सा के x, और x की 0 होते ही force कितना 0, और mean position, यहांने सामें आवस्ता की सर्थ क्या होती है, उस पे net force कितना होना चीए 0, उसको पूरा कर रहा है, पर है कहां बेटेजी, mean position पे, तो mean पे सामें वस्ता भी है, साथ में, वहां पूरी energy की सुरूप में सोड है, वो है as a kinetic energy, इसलिए answer कौन सा बना इसका, बोलो, third बन गया, ठीक है, बढ़ते हैं question, next में, यहां थोड़ी से numbering, गड़बर लग रही है, कोई रिकत नहीं है, यह question कौन सा हो गया आपका, 23, एक small m, a body of mass small m, situated at a distance 4 r e from the surface of earth, और r is greatest, what is the minimum energy needed by the body for escape, मैंने आपको भी सिखाया था, कि जब भी किसी body को, किसी भी planet से, उसके center से, उसके अंदर से, surface से, या उसके outer से, आपको escape परना है, सबसे पहले, आप देखो, पहले body कैसे rest में है, तो उसकी यू निकाल लो potential, उसको फिर bandy में बदल दो, और उसको फिर क्या करते हैं, आप kinetic power करते हैं, तो किसन आपका होजा आता है, देखो, मान लो ये earth है, या कोई planet मान लो, इसकी radius कितनी है, ये r, और r e की रूप में हैं, तो yellow साब, अब ये कर रहा है कि, surface से 4 r e, surface से कितना s बराबर, 4 r e distance पे यहाँ पे आप रख रहे हैं, small m, तो आपका पहला काम है कि, इस पे इसकी u कितनी है, u है बच्चो, माइनस का z, capital m, small m, small m समास है, upon कितना, दो नों के 20 के distance, तो 4 r e, plus r कितना होगा, देखो, 5 r e हो गया, अब g m कितना होता है, आप बदल सकते हैं इसको, ये होता है, z r square, और इसमें एक r से r होगा, cancel, तो आपके सामने है, ये है कितना, m, g, r, upon 5, that is, the potential energy of object at 4 r e height from the surface of earth, कोई शुनी है, सिंपल सा काम होगा, अब जो मैंने का था कि, u आपको मिल चुकी है, तो हमें इसमें क्या निकालना, इसकी escape energy, और escape energy, इसकी binding energy है, जो कि हम kinetics से करते हैं, provide, तो half m into, जो इसका v square है, वो हम provide कर रहे हैं, किसके लिए, तो escape के लिए, और इसी को आपन कर रहे हैं, escaping energy, जो किसकी है, जो इसकी negative है, तो minus into minus करूंगा न, तो value कितने हैं, देखो, m z, r e upon कितना 5, अच्छा, आपको तो energy पूछी है न, तो अपका caution तो हो गया भई, question आपका हो चुका है, कि यहाँ energy किती चीचेगी, m z, r e upon 5, फिर भी अगर माल लो इसका, और इसका answer कितना है, यह परन्तों आपको पूछे न, इसकी escape speed, तो m से m को उड़ा दो, और v e कितना 2 से कर दो multiply, तो 2 gr upon 5 का root, इसकी escape सिप्रा जाएगी, तो दो फाइद होगे, कोई गलती नहीं है, बढ़े आगे अप, तो देखें, question इसका 24, तो numbering थोड़ा सा ध्यान देना, कोई इश्यों नहीं हो जाता गई बारा से, आजाओ, question 24, य क्या है, a wooden block performs SM on a frictionless surface with frequency F0, the block carries a charge plus cube on its surface, if now a uniform electric field, e is switched on as shown, then SHM of the block will be, तो इस particle की जो SM हो किस तरह से होगी, वो आपको पता नहीं है, तो इसमें पहले आप सोचो, समझो कुछ, जैसे मानलो, यह कोई एक spring, यह इसकी है natural length, यह इसका free end, कोई mass नहीं है, length इसकी मानलो capital L है, आपने क्या किया, इसके साथ एक party लटेस्ट किया, उसका mass कितना small m, small m लगाते ही, इस पे नीचे लगा force कौन सा mg, और mg यहाँ पे क्या है, constant force है, जैसे आप mg को apply करते हो, तो उस condition में देखो, नीचे force तो mg है, पर अभी लगाते समय, T0 पर उपर कोई force नहीं है, यानि अभी mg बढ़ा है, उपर कोई force है नहीं, जैसे आप इसमें थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, यानि इस spring में कुछ elongation होगा, तो उसके बाद spring force लगता ह कौन सा kx, direction शो करने के बाद मैं मैं मैं-use नहीं कर रहा हूं, पर अभी kx छोटा है, mg बढ़ा है, ब्लोक नीचे आएगा, अब दो यहाँ इसकी पहले speed की जिरो थी, net force नीचे इसकी speed बढ़ रही है, और मान लो यहाँ आते आते, इसकी V हो चुकी है, कैसी maximum, और इसके बा k a लग चुका है, x ही है, यह maximum नहीं है, अभी इसकी condition कैसी आ चुकी है, यहाँ मैं इसको बोल रहा हूँ, कौन से mean position, जहाँ पर इसके net force कितना 0 है, net mg constant था, उपर k x की रूप में a हो चुका, और अब दोनों force कैसे equal है, opposite है, net force 0 हो चुका है, पर इसकी speed नीचे है, तो अब आप वापिस यहां से मूग करेगा, और यह जितना इस तरह पहले आया था, उत्मा और आगे जाएगा, तो यह देखो अब, यह इसकी mean position है, और इस mean position के about यह उसलेट करेगा है, अब सोचो, कि जो आपने M apply, यहां M को लगाने के पर शाहत इसको free किया, तो free करते लगा क्य mg force, यह एक constant force है, और constant force जैसे किसी spring pendulum पे लगता है, वो क्या करता है, उसकी जो पहले की mean position उसको chance कर देता है, पर अप देखो, इस वाले में, जिसका time period अपने निकालते हैं, वो कितना है, टी बराबर कितना 2 pi root, m by k, time period किस पर depend करता है, 2 pi m by k पर depend करता है, अब परंतो question हमा कि हमारा question यह था, कि यह spring system था, यहाँ पर अपने रखा एक mass, उसको देर रखा, अपने चार्ज कितना Q, और हमने क्या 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 यहाँ पर एक electric field apply कर दिया, electric field E अपने switch on किया, अब देखो, इस पर जो force लगाना F बराबर Q into E, यह force भी बच्चा क्या है, constant force है, जैसे इसको अपन यहाँ से release करेंगे, अब इस तरह लगा Q into E force, यहाँ कोई force नहीं है, इसकी यहाँ पर क्या होगी, आगी की position बनेगी, वहाँ इसकी speed maximum, but force 0, आगी और extend करेगा, यानि जो एक नई बनगी इसकी mean position, उसके about क्या करने वाला है, simple harmonic motion, ध्यान दो, इस परकार की condition बदलने स mean position बदलेगी, परन्तु देखो, जो अक्सल फोर्स है, जो variable force है, आप देखना, इस force पर यह T depend नहीं कर रहा है, तो time period तो वही रहेगा, परन्तु mean position पहले की तुलना में displace हो जाएगी, और नई mean position इसापेक्स, अब यह small M है, वह oscillate करेगा, ओके, तो इसका तो answer क्या होगा देखो, कि समान आवर्ती, क्योंकि देखो, इस force पर यह M upon K पर depend करता है, मास को और K को आपने प्रवावित नहीं किया है, तो आवर्ती वही है, परन्तु विस्तापित mean position के साथ ही क्या करेगा, simple harmonic motion, very good, बहुत पहरा question था देखो, अब पनाते हैं, next question में, और next question क्या है, कि on end of a long metallic wire of length capital, आप instruction को पढ़ लें, मैं तो पटर का question को, बहुत simple question है, अच्छा question है, आप इसको डंक से पढ़ लें, मैं instruction को पूरा आपको बता दे रहा हूं, देखो, यह सुन क्या है, कि, यह कोई एक metallic wire है, इस metallic wire का आपको दे रखा है, येंक smoodless, चलो इसको ऐसे बना और ये इसका है, क्रो सेक्षन ये भी दे रखा आपको, इसकी length L ये भी दे रखी है, ये कोई elastic wire है, जिसका young modulus, इसका क्रो सेक्षन और आपको L दे रखा है, उसके बाद हमने यहाँ पर एक spring है, वो अटेज कर रखी है, इस spring दे रखा है, force constant कितना के, औके, और फिर हमने य ठीक नीचे, एक small mass के block को hang कर रखा है, और फिर इसको अपन थोड़ा सा displace करके छोड़ रहे हैं, तो पूछा है, इसका time period कितना है, वो आपको find करना है, अब सुनों, एक तरह से ये wire और spring, दोनुं का एक series combination हो गया, अब series combination में, यदि इस वाले का हमें K1 मिल जाए, इसको म एक ही माल लो, फिर इसके साथ मैं small m attach कर दूँ, और इसका मुझे K equivalent अगर मिल जाए, तो मैं इसका time period find कर सकता हूँ, अब जैसे कि जो आपका elastic wire है, उसके लिए आप कोई force apply करके check करते हो, तो elasticity वाले concept से अगर आगे बढ़ते हो, तो आप जानते हो, कि Y equal to होता है, क्या stress upon strain यान डेल्टा L upon L, इसमें से देखो, F upon delta L, इसको अपनी हाँ से फैंड करेंगे, तो F upon delta L, यही तो force constant के होता है, और इसको इससे अपन निकालेंगे, तो हमारे पास value कितने हैं, देखो, Y A upon L, check कर लो आप, यानि आप किसी string का, किसी elastic wire का भी force constant find कर सकते हो, जो कितना है, F upon delta L, और इससे K हमारे पास Y upon L आ गया, क्यानि K1 हमारे पास है, Y A upon L, K2 हमारे पास कितना K है, दोनों हैं series order में, और series order में होने पर इसका जो K equivalent होता है, वो find कर दो देखो, K equivalent है कितना K1 into K2 upon कौन सा K1 plus K2, आज आओ, K1 कितना देखो, Y A upon L into कितना K upon Y A upon L plus कितना K, इसका L सेम कितना L आ गया, L चला गया, उपर उसे कट गया, तो हमारे पास उपर वे लिए कितने हैं, देखो, यह है Y A K, देखो इसका L सेम कितना L आ गया, तो Y A कितना K L, तो नीचे बना हमारे पास Y A plus K L, यह है इसका बच्चो K equivalent, अब कोई समझा है नहीं है, Spring Pendulum का आप जानते हो Time Period कितना होता है, T बराबर, 2 Pi, रूट कितना M by K, और यह formula कई बार आपर बूल जाते हैं, देखो Time, Time, T बराबर, M उपर आएगा, बूल जाते हैं, K उपर है कि M नीचे है, यह भी बहुत काम का होता है, अब इस K के वे लिए पूट कर दो, तो क्या लेकों, 2 Pi, रूट आफ, M, अपॉन के equivalent, कितना के equivalent है, Y, A, K, यह लो साब, Y, A, K, इसको फिर multiply किसे कर दूँगा, यह हो गया आपका, Y, A, PLUS, KL, बस, बस, बस अलग सी बात क्या थी, कि इसके साथ, जो इसका पन के निकाल रहे है, equivalent, वो कितना होता है, अब की बार क्या होता है, कि इसमें आपन बोल जाते हैं, कि स्रीज में हैं, तो इसका के equivalent कैसे निकालते हैं, इस पी थोड़ा सा आप काम कर ले रहे हो, वापीस देख आ रहा हूँ, कि अपने पूरे physics में, जो combinations हैं, वो कितने हैं, कुछ एक हैं, देखो, उसमें कितने हैं, मैं सबता रहा हूँ, इस ये ट्रिक है, के पी सी, एल आर टी, के पी सी, एल आर टी, कपिल, करोड़पती, लालू, राबड़गापती, उसका बेटा कौन है, तेज़श्वी, कि यन कुल छे combination हैं, जो अपने बहुत अच्छे से काम आते हैं, हम सब को resistance, देखो, यह है क्या, य यह पाउर ओब बल्व, कैपसिटेंस, एल यहाँ पे सेल्फ इंडर्टेंस, आर क्या, रिजिस्टेंस, और टी क्या है, आप पढ़ते हो, करेंट इलेक्रिसिटी में, जब हीटर है, उनकी कोईल को लेकर के, अपन एक क्विशन पढ़ते हैं, कि एक कोईल को लगाने पे, ट कितना होता है, आर वन प्लस आर टू, तो अगर दो सेल्फ इंडर्टर जोड रखें हैं अपने स्रीज में, तो कितना एल वन प्लस एल टू आएगा, और अगर अपन उसमें इसको अपलाई करते हैं, कि एक रोड, जिसका रेस्टेंस कितना आर वन है, उसको हम पानी को बॉ वाटर बॉल हो रहा है, पर दूसरे वाले केस में मालो, अपने यूज करते हैं, उतना ही पानी, हमने दूसरी वहाँ एक रेस्टेंस आर टू की कोई कोई ले ली, और फिर उसको अपन गरम करते हैं पानी को, टाइम मालो कितना 6 मिनट लग रहा है, जोड दो स्रीज में, कि कितना 3 इंटू 6 अपन कितना नहीं, दो मिनट, बहुत स्रल है, यह आप काम लेना चीए, यह तीनों स्रीज के हैं, पर यह इसके ज़स्ट उल्टे हैं, ज़स्ट उल्टे हैं, जैनि इनका स्रीज और इनका परलल एक जैसा है, इनका स्रीज इसके परलल के जैसा है, स्रीज म क्या था, बात संब आगी न, आओ बढ़ो आगे, question 26, ये question बहुत प्यारा है, कह रहा है, one end of a spring of force constant k is fixed to a vertical wall and the other to a block of mass capital M resting on a smooth horizontal surface, there is another wall at a distance x0 from the block, the spring is then compressed by 2x0 and released, the time taken to strike the wall is, question को आपने पढ़ लिया है, मैं इसको बता दूँ, question को पूरा देखो, पहले तो एक बात मैं आपको समझाऊँ, कि जब एक चकर पूरा होता है, simple harmony motion में, मालो एक time, एक cycle आई, इसका time कितना t है, इसका angle कितना है 2 pi, और इसका path कितना है lambda, यह आपस में कैसे है, equivalent है, एक तो नहीं है, dimension कैसे अलग अलगा है, इसको पनीक्वल नहीं करता है, equivalent है, तुल लें, यानि, 360 में कितना t है, तो pi में कितना t by 2, pi by 2 में कितना t by 4, pi by 4 में कितना t by 8, यह है angle हमारे पास, कितना 90 में कितना t by 4, और इसका समय है, ऐसे करते करते, जब आप 30 का, 15 का निकालते हो, तो एक अच्छे से याद कर लो, कि 15 डिगरी जो होता आना, वो t upon कितना 24 के बराबर है, 15, t upon 24 के बराबर है, बिल्कुल यह बहुत ज़्यादा important है, 30, बाकि शारे के सारे इसके multiple हैं, किरी मैं आप से पूछूँ कि, 90 तो 15 कितना गुना है, 6 गुना है, तो t upon 24 को 6 से गुना करो, t by 4 आ गया ना, यानि हर चीज का जो base है ना, वो 15 डिगरी, कितने time की equivalent है, उसको अगर याद कर लेते हैं, तो सारा का सारा काम आपका अच्छा बन जाता है, question क्या है, सुनो आप, क्यों सुनी इस तरह से है, एक spring mass system है कोई, उसमें यहाँ एक वाल लगा रखी है, यह कोई spring है, यह कोई small है, mass बाद लो, इसको हमने क्या क्या पहले, two x node तक compress किया, compress करने के बाद, हम इसको support देते वे compress कर रहे हैं, और support देते वे compress करके, यहाँ पर कुछ टाइम के लिए रखें इसको rest में, तो उस case में आपका external force और spring force आपसे बराबर हैं, और यह इसकी है, condition कैसी, जैसे भी है, इसको छोड़ दो मान लो, अब अगर इसको मानता हूँ, बच्चो कौन सा, इसका x0 mean position तो यह क्या है, यह इसकी है extreme position, यह इसका है 90 degree के equivalent, तो extreme से, अब question क्या है, कि अगर मैं इसको यहाँ से release कर दूँ, release करने पर पहले यह particle या बोड़ यहाँ से यहाँ, याँ extreme से mean पर, तो यह तो समय कितना हुआ, तो एक दरस 0, 9T, एन टी बाई 4 रहे हैं, उसके बाद, यहाँ तो कुछ boundation है, यह दे रखा है कि 2 x node की बज़ाए, यहाँ पर कितना x node है, कितना x node, यानि amplitude का आधा, तो अभी हम आपको बता रहे थे, कि जब इस तरह से इसकी motion होती है, तो जो a by 2 है, वहाँ पर angle कितना, बच्चो 30 डिगरी, यहाँ दो आप अच्चे से, अगर हम इसमें, यह कितना 2 x node को मानता हूँ, amplitude तो x node उसका आधा हुआना, तो amplitude का आधा क्रोश करने के लिए, उसको कितना समय लेना पड़ेगा, तो आप देखें, a by 2 पे इसका angle कितना 30 डिगरी का है, मैंने कहा था, 15 डिगरी को अच्छे से याद गर लो, तो 30 उसका double है, तो t upon 24 को 2 से multiply लेका, t upon कितना 12, यानि इसको यहाँ से यहाँ आने में कितना समय, t by 4, यहाँ से अपन निकालते हैं, वहाँ बहुत बार काम आता है, किसमें उसके एक end में, यह होता है 1 upon 3, तो इसका मान कितना है t by 3, अब चुँकि बदलना है इसको किसमें, इसके mass के रूप में इसका mass small अम दे रखा, इसका k दे रखा equivalent, तो कितना है 1 by 3 into t का formula क्या होता है, 2 pi root of m by k, बैस, तो 2 pi upon 3 root m by k, इसका समय है, जो इसको यहाँ से यहाँ तक आने में लग रहा है, जान देना यह इसका extreme है, इसको आना है पहले mini position में, तो t by 4, फिर इसको आयाम का आधा cross करना है, इसलिए इसका कितना a by 2 in 30 degree और करना है, तो कुल्ब लागे देगो वैसे कितना है, यह 90 degree, यह कितना हो, 30 degree, यानि 120 degree हो गया, 120 वैसे कितना है, 30 का 4 गुना, और 15 का, बोलो 8 गुना, यानि इसको अगर मैं 8 से गुना कर देता, तो सिद्धा मेरे पास आंसर कितना था, t upon 24 into 8, t by 3, तो आपकी समझ अच्छी बन जाती है न, उसके बाद इसमें समझ सा रहती नहीं है, तो उसको आप सही से बनाएं, अब आते हैं, next question, फहले इसका आंसर मैच कर लें के बार देखो, तो आंसर था, इसका देख 2, 5 by 3, एम बाई, पिल्कुल आंसर सही आएगा, आप सही बढ़ोगे तो सही आएगा, question आपका 27, आईए, तीन दर्यमानों, 700 ग्राम, 500, 400 को, आप इस तरह से लटका रखे हैं, कि इस 700 ग्राम दर्यमानों को आपने हटा दिया, तो इसका टाइम प्रिड कितना है, तीन सेकेंड, और उसके बाद अपने 500 को भी हटा दिया, तो अब इसका टाइम प्रिड कितना होगा, तो देखो, पहले आपने 700 हटा दिया, तो मास की तरह 900, और टाइम जो है ना, टाइम प्रिड, वो किसके परपोर्शनल है, रूट आम के, तो पहले मास कितना है, 900, बाद में 500 ग्राद दिया दिया, तो बैस, टी डेस अपॉन टी, बराबर कितना है, रूट आफ, एम डेस अपॉन एम, बाद में मास कितना दो, 400 ग्राम, पहले कितना था, 700, अठान के बाद में 900, यह इस से अठा दो, 4 का रूट कितना, 2, 9 कितना, 3, तो टी डेस कितना है बाद बच्चो, 2 बटा 3, इन्टू टी, और पहले इसका टाइम पिड कितना था, देखो, 3 से किंड, 3 से मल्टिप्लाइ कर दो, हटाओ इसको, 2 से कितना, 2 से किंड यह इसका अंसर, बिल्कुल अच्छे से, अब ध्यान देना, जो यह फ्रमॉला है ना बच्चो, T is equal to 2 पाई, रूट कौन सा, M by K, इसमें, स्मूल M जो है, मास ओफ ऑसिलेटिंग अब्जेक्ट या अब्जेक्ट्स, जैसे मैं 700 हटा दूँ, तो कौन ऑसिलेट कर रहा है, 500 और 400, 900 रहा है, पिर आपने 500 और अच्छे सो और खटा दिया, तो कितना, 400, परस इसकी आपको थोड़ी सी केर करनी है, किस्टन आपका 28, रूट कितना ल वाई Z, इसका मतलब यहाँ T पर पोस्टन रूट कितना है, रूट L, मैं लिखूँ इसको T स्कूर पर पोस्टन रूट कितना ल, तो ग्राब कैसा T स्कूर में और L में, स्ट्रेट लाइन, पुर्शन कैसा है, कि T square में और L में गराब कैसा है straight line सल रिखा है जो कि कहां से इसका कोई C भी तो नहीं है इंटरेस्ट किता है नहीं तो कहां से pass होगा तो इस straight line passing through the horizon बिलकुल सही है कोई दिक्कत नहीं है तो बड़े आगे आजाओ question 29 question है कि समरूब ठोस गोले के center से small r दूरी पर ग्रेवीट टेसल पोटेंशल और फिल्ड वी और ई है तो दोनों statement पर धान दीजिए तो ये caution जो आपका है बहुत अच्छा सा caution है मानलो ये कोई solid sphere है इसमें आप जो इसका graph पगिर पढ़ते हो तो दोनों graph आपको बता दूँ पहला मैं ले रहा हूं मानलो easy का percussion देख लो किस का था solid है कि hollow ठोस कोई दिकत नहीं है बढ़वागे तो solid होने पर आप जब इसको इसको क्या मानेंगे इसको आप मानेंगे non conducting metallic non conducting इसको sphere मानना है charge sphere और उसकी जिस परकास से electric field की value होती है वैसे इसका है तो कोई issue नहीं है graph जानते हो यार ये तो होता न इसमें बार बार फोड़ इसको पूरा काम करेंगे अपन हो गया इस तरह भी कौन सा ये होता है yellow पर gravitation potential है उसको देखना है center पर maximum surface पर गड़ता है graph दो ये होता है उसका जानते हो ना अब यहाँ पर condition ये है graph में theoretical person आप से पूछा जा रहा है कि center smaller अपन इसके plus infinities ध्यान देना plus infinities से अपन आते है minus infinity तो कहीं पर क्या graph cut हो रहा है क्या इसकी continuity है वो तूट रही है क्या तूट का मतलब graph कहीं से cut हो गया कहीं value zero हो चुकी नहीं साथ यहाँ तो जो भी है non zero है जैसी भी है हर जिगाए इसकी value कैसी है कुछ न कुछ है इसका मतलब यहाँ distance के साथ जो चाहे तो easy हो चाहे कौन सा vizy दोनो continuously vary कर रहे है discontinuous नहीं है यानि यहाँ पर दूरी के साथ easy और vizy का सतत रूप से परिवर्टन हो रहा है एस तर यानि तूट के रूप में नहीं आ रहा है इसलिए इसमें अब option आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा इसका सही होगा देखो आप दो इसमें दे रखे हैं statement कि V का R के साथ वकर कैसा S तद E का R के साथ कैसा दोनों ही कैसा गलत है भई होता किसे परकार से है continuous इसका change तो answer कौन सा कह रहा है both A and B are wrong होना भी यहीं चीए सही क्या था दोनों ही distance के साथ continuously कैसे vary करते हैं बढ़ते हैं क्विशन 30 पे आओ 30 क्या कर रहा है किसी कण की गतिच उर्जा उसकी कूल उर्जा का कौन सा अन्स होगी जबकि simple harmonic motion करते हैं कण का विस्तापन इसकी आयाम का कितना एक चोथा ही है तो सबसे पहले पन आते हैं इसी कण की kinetic energy उसकी कूल उर्जा का कौन साइन्स होगी तो simple harmonic motion में आप मसे बताओ उसकी total energy कितनी होती E बराबर half k a square half k a square सही है अब आप से बोला क्या दा रहा है कि जब विस्तापन कितना हो उसके आयम का एक चोथा ही है यानि x is equal to a by 4 जब है तब उसकी kinetic कितनी है तो x की रूपे आप पहले इसकी u निकाल लो ना u कितनी होती हाफ k a x square x कितना है a by 4 तो कर दो उसको a square upon कितना 16 अब ये तो क्या थी इसकी e तो हमारे पास e upon 16 16 है तो kinetic कितनी होई e में से घठा दूँ उसको तो कितना 15 बटा 16 e simple सा case हो गया kinetic कितनी होई मैं इस e में घठा दूँ देखो क्योंकि दोनों का sum कितना था वो तो e था न तो अगर e में से मैं यहां करता हूँ minus कितना e by 16 इसको solve करने पे हमारे पास 15 upon 16 e यह यहलो साब तो पूछा कितना कितना है था कितना है था 15 upon 16 बिल्कुल सही है बढ़ें आगे किसन को 31 देखो यह कैपलर का simple नियम है जहां आप जानते हो कि sun के center और जो आपका satellite है या planet है उनकी दोनों center है उनको जो लाइन मिलाती है वो समान समय में समान शत्रफल तै करती है तो यहां तो question क्या कर रहा है कि एक देरेकर diagram में उपकरे कि सुरी के चारूं और elliptical path में motion चो कर रहा है चाहिए कि दोनों भागों की area समान है तो समय में कैसे समान है आप परते हैं वहाँ पर समान area समान समय में तै किया जाता है बिल्कुल थिर्टिल पस्टन है इसमें समय देने की दूरती नहीं है आप नेक्स question में क्या question है एक small m द्रेमान के pin को धरती की सताय से अनंत तक ले जाने के लिए आवच से गतिस उर्जा कितनी है धरती की सरफेस पर है कोई समय चानी है आप सब पढ़ चुके हैं अब कोई issue है ही नहीं आप लो यहां इसकी सरफेस पर आप की r radius है इसका mass कितना capital m है और यहां मैंने small m mass रखा सबसे पहले आप इसका u निकाल लो कितना है रेखो मैं यह है minus का z capital m small m m by कितना r इसको अपन क्यालिक हैंगे वो ही g r square इसको solve कर दो मेरे पास मैंने कितनी minus का कितना m z r अब यह जो energy है इतनी ही तो आप को देनी पड़ती है बहार से तो आपने पढ़ा था इसको कि इसकी escape energy कौन सी है e escape वो है इसकी कौन सी binating energy को है कितनी minus of u तो उसको just plus कर दो बच्चो तो answer कितना आपका m z r yellow answer आ गया सही है रुकना नहीं है बढ़ो आगे क्योंकि देखो neat जो है ना उसमें जो आप questions करते हैं तो physics में जितना समय बचा करके आप निकाल लेते हैं ना वो ही आपके chemistry में और biology में marks को increase करने में काम आता है और इसमें जितना fast question कर पाएंगे ना उतना ही आपके लिए beneficial है तो आते हैं question आपका 34 देखिए साब यहां जो लिखा है उसको थोड़ा सा पढ़ें एंग्लिस में time between consecutive appearance of the particle at a particular point यानि इसका मतलब क्या है question को देखें आप जैसे अभी अपन ये पढ़ रहे थे ऐसे यह सब का रूप यहीं से सारा खेल है सारी यहीं से समझ आती है तो माल लो इसमें particle कर रहा है कि इस पूरी एस समय आवर्तकाल को हमें define करना है जिसमें एक point को वो दो बार cross कर रहा है उनके भी इसका समय time period है उस रूप में आपको define करना है फिर समझ लो जैसे यहां कौन सा है point यह positive extreme यह कौन सा negative extreme यह कौन साब का mean तो जाकर के आना तो mean point से गया particle वापिस आया क्या इस mean point से जाकर के वापिस आना मीन point को आपने करमागत रूप में दो बार cross कर दिया ना परन्तु यह तो इसमें किता टी वा इफ टू आना यह तो आवर्तकाल का आदा है आप मालो यहां से इस तरफ गए तो भी नहीं है परन्तु आप समझें कि अगर मालो positive extreme है आप यहां से इस तरफ गए वापिस यहां गए एक आवर्तकाल हो गया positive extreme इसके लाव कोई point नहीं है अब इसके option माहो देखो यह कह रहा है the mean position of तो mean से आप गए वापिस वहाँ आगे यहनि दो बार एक ही point को cross करने के 20 का समय time period रूप में define करना है तो वो किसका है extreme position का परधान देना यहां लिखा an extreme इंगलिस में दोड़ा धान दो an मतलब एक extreme position दोनों नहीं ऐसे नहीं कि आप यहां से यहां गए तो t by 2 आ एक ही extreme position को वापस यह एक ही point को आपको consecutively पार करना है तो इसलिए इसका answer कौन सा आएगा second आएगा बहुत language की एसाफ़ से अच्छा question है बढ़े next question में देगो यहां किसमें question क्या है कि एक कंड का सल आउत गती के एक आवर्थ काल में कंड दोरा तैय दूरी कितनी अभी पढ़े थी कितनी 4A A A A A A हो गया question बढ़े आगे 35, 36 Simple harmony motion के एक आवर्थ काल में उस तुर्ण का मान कितना था अभी हमने पढ़ा था कि एक आवर्थ काल में जब पार्टिकल यहां से यहां से वापिस आता तो average velocity क्या थी? 0 थी तो average acceleration में कितना शुनने है कौन सा क्यूशन आया 4 पहले बात कर चुक है इस बारे में इसलिए समय देने के आवश्चिता है नहीं है बढ़ो आगे कुशन 37 बाओ इसमें कौशन क्या देखो कि A कंड की गती है X equal to A sun में गती प्लस B को समय गती दोरा दी गई है तो कंड की गती किस परकार की है? इसको भी अभी जस्ट पढ़ा था A sun में गती मैंने आप पता था यह कौन सा A फिर कौन सा यह B आपने इसको नेट निकाल था कितना था? यह था आपका amplitude AR क्या था वोलो साब A square प्लस कौन सा B square का root याद है? तो यह इसका amplitude है और इसकी फिर अपने निकाले थी angular velocity बगर है तो यहां तो अपना काम तो हो चुका ना तो यह एक simple harmony motion है पर इसका amplitude कितना है? वो है A square प्लस B square का root तो आपका answer कौन सा? 4 बिल्कुल कोई समय से वाली बात नहीं है यह दो SSM का super impose है ठीक है? बढ़ो आगे Question 38 38 है कि X X के along कंड का विस्तापन कितना है? X equal to A sun मेंगा T से दिया जाता है तो कंड की गति किसे पकार गिये? बहुत प्यारा Question है बहुत ही बिंदाज Question है तो इसको थोड़ा solve कर लें आपको दिरेक है X is equal to A sin square omega T sin square omega T कितना होता है? 1 by 2 मैं इसकी value put रूँना लेको A तो लिखो भार ये है कितना 1 by 2 माइनस कितना 1 by 2 और ये cos 2 omega T सब जानते हैं नहीं जानते हैं तो जान लें भई अब इसको मैं लिखों तो कितना A by 2 माइनस कितना देखो A by 2 और ये वाकोस 2 omega T बात सही है यानि इसका विश्थापन समीकरण हमारे पास जो रियल में है जो उसका मूल है simple harmony मैंने अभी पीछे वर्ड काम में लिया था कि सारे परकार के trigonometry functions का जो root है ना आधार मा जो क्या है वो sin theta है या cos theta की रूप में है तो sin cos की रूप में इसको convert कर लिए है अब ऐसे में देखो जो ये हमारे पास equation थी उसमें ये किसी time के बाद अपने आप रिपीट तो कर रही है पर आप यहां पर बात पढ़ते हो कि x से अपन क्या निकालते है velocity वेलोस्टी अपन निकालते का है इसका acceleration जो माइनस का omega square into x आना चाहिए अब इसमें x से पहले अपन वी निकालेंगे तो इसमें a by 2 का तो कितना जिरोस है का differentiation यानि आप जब इसमें f निकालेंगे तो कभी भी वो इस से x के negative के proportional नहीं आएगा पर एक periodic function है पर ये simple harmonie motion नहीं है बर धान देना इसमें ये इसका है क्या omega ds जिसको अपन लिख रहे है कितना 2 omega इस से इसका मैं निकालता हूँ tempity ds कितना 2 pi upon कौन सा omega ds तो value कितना है 2 pi upon ये कितना था हमारे पास 2 omega इसको उड़ा दो तो pi by कितना omega यानि ऐसे function double frequency और half time period के periodic function है बट ये SHM कोशो नहीं करेंगे बिल्कुल बहुत बिंदाश प्रशन है तो इसलिए इसका आंसर देखो क्या हैगा देखो इसमें क्या लिखा है 2 pi upon omega आवर्ती की simple harmonic motion इसका आंसर देखा fast क्या लिखा देखो साब कि omega upon pi आवर्ती की simple harmonic motion ये गलत है इसका आंसर कौन सा आएगा ये एक non simple harmonic motion है ये इसका आंसर है बचो third इसका question है वो अपन कर लेंगे कि वह हो जाता है लिखने में कोई दिक्ट नहीं है बढ़े आगे question में अगला question है बिल्कुल simple है देखो दीगे फलन में से इसके लिए मैंने कहा था अभी आपको पहले x है इससे अपन वी निकालेंगे वी से अपन निकालेंगे f अगर ये जो f है परपोस्टल तो मैनस का x आजाए वो function simple harmonic motion को इसमें सिर्फ और सिर्फ इसको follow करेंगे first और third चेक करेंगे आप अजय का इसका अंसर बड़े आग आगे question 40 40 में बिलकोल आपका सामानिक और्शन है कि एक उपगरह दिर्फ बरताकार काक्ष में सूर्य की चेकर लगा रहा है तो किस बिंदू पर उपगरह की रेखी चाल कैसी अधितम होती है तो यहाँ पर यह तो है क्या sun इसके around यह कोई satellite मू कर रहा है तो ऐसे में आप जानते हो कि इस परकार की motion में इसका angular momentum constant रहता है तो m तो वैसी constant है तो v into r कैसा हुआ constant यह है आपका constant तो मैं यहाँ पर v निकालता हूँ तो कितना प्रपोस्ट लो वन अपोन r जहां r कम से कम है वहाँ सकी speed कैसी है maximum तो आप से पूछी कि maximum कहा है जहां उसकी position सबसे पास है तो आप देखो जब b पे है distance यह है c पे distance c है d पे कौन सी है और a पे कौन सी है तो ए पॉइंट पे इसकी speed सबसे ज़ादा है तो answer कौन सा इसका first पढ़े आगे आईए साब question number 41 41 बहुत ही अच्छा question है दो satellite है two satellites of earth S1 and S2 are moving in the same orbit then mass of S1 is four times the mass of S2 which of the following statement is true दो उप गरह है दोनों समान कर सम है very good यही इस question का hint है देखो मान लो यह तो है sun या कोई planet मान लो इसके around कोई एक satellite move कर रहा है जिसका mass कितना small M है इसकी अपन पढ़ते है orbital speed कितनी root Z capital M by small R धान दो जो इसकी orbital speed है न वो satellite के mass पर depend नहीं कर रही है question था दो satellite आपके पास है एक S1 है दूसरा कौन सा S2 है दोनों के mass कैसे इसका mass M कितना है इसका 4 M पर दोनों same orbit में है इसलिए इनके orbital speed कैसी है same है बराबर है अलग-अलग नहीं आएगी तो पीछे आए और देखें इसका आणसर कि S1 और S2 are moving with the same speed reason क्या था mass पे इसकी orbital speed है वो depend नहीं गड़ती तो answer आपका स्थी हो गया question 43 तो 43 में है एक करत्रिम उपगरे जो पर्थवी की चकर लगा रहा है का वेग plan वेग से आदा है एक करत्रिम उपगरे जो पर्थवी के चकर लगा रहा है का plan वेग का जो कक्षे वेग है यानि उसकी जो V है वो कितनी है बच्चो V E by 2 V E by 2 अब यह है का आर्थ की surface से किसी height पर है से मालो यह आर्थ है और यहां से किसी h height पर कोई satellite आप मुग कर रहा है तो ऐसे में इसकी जो अपन पढ़ते हैं का किसी speed कितनी होते देगो यह होती है cm upon कितना r r plus h इसका root is equal to यह 1 by 2 into बच्चो कितना होता है यह escape speed जो कि है root 2 cm upon कितना r अब इसको solve कर दो आब इससे square करो square करने पर देखो यह इससे cancel और कर दो इसको by 4 फिर हमारे पास value कितनी है यह है gm upon कितना r plus h is equal to 1 by 4 into कितना देखो 2 gm by r यह हमारे पास value है gm से gm cancel इसको उड़ादों इससे कितना 2 तो देखो r plus h बराबर कितना हो गया 2 r तो s कितना आ गया r only यहां तो given value put करनी है कोई concept वाला caution यहां पर नहीं है सिर्फ formula पिटिकावा caution है ओकी आईए caution number 44 पर यह basic question है जिसमें सामाने से बात है देखो यहां kinetic emotion कैसी positive होती यह kinetic energy है और u negative में कैसी होती आपको जानकारी होती है न u जो है वो 2 e के बराबर है negative में है दोनों में तो सबसे बड़ी negative में यह जादा है यह कौन से आपकी u यह कौन से आपकी e total energy यह कौन से total है यह kinetic हमेशा प्लस की है और यह कौन से potential और कौन से mechanical हमेशा कैसी negative में होती है तो निचे आएंगे आप only check करना है a कौन है b कौन है c कौन सा है तो आप देखिए a and b are the kinetic and potential a and b are kinetic and potential कोई समय से आनी है बिलकुल simple है अच्छे से आपको आनी चाहिए ने कोई दो question 42 और 45 दोनों question बड़े भैतरी ने इनको अपन और solve कर लेते हैं 42 का जो question है उसमें आपड़े earth is revolving around the sun if the distance of the earth from the sun is reduced to 1 by 4 1 4th of the present distance then the present year length is reduced by ये प्रशन देखो capital slow पे पूरा का पूरा ठिकावा है पर इसी language के अपने नीट में दो तरह के प्रशन बनते हैं कैसे धान दें आप मान लो ये sun है और sun के around earth move कर रही है तो अब इस अर्थ की आप जानते हैं अपनी axis के about rotation है earth का अपनी axis, rotational axis उसके about rotate भी कर रही है साथ में ये क्या कर रही है गूम भी रही है अब जानते हैं अपनी axis के about जो एक one day जो है एक दिन जो पूरा गड़ती है उसका समय कितना होता है टी को होता है 24 hours परन्तु यही earth sun के around जब एक चकर पुरा करती है तो one year बनता है उसका टी कितना है वो अपन कहते है one year तो एक क्यूशन आता है कि अचानक earth की radius है वो reduce होकर के half हो जाए one fourth हो जाए तो the length of day लंबाई दिन के कितनी हो जाएगी वो अलग प्रशन हो गया पर उन्तु यहाँ पूश क्या रहा है अगर sun और earth इन दोनों के 20 की distance अपने कितनी one fourth कर दी तो यह किस के लिए इसके लिए क्यूशन बनेगा यहाँ वाले case में आप जानते हो जब rotation हो रहा है तो उसकी root क्या होती है वो है conservation of linear momentum और यहाँ पे आप नहीं बिल्कुल सिंपल सा question हो गया बद्धान देना कि यह अलग question है यह अलग question है जैसे इस वाले बात करते हो नए इसमें question कैसे करना होता है अब मैं बढ़ते है J is equal to कौन सा आई ओमेगा अपनी अक्स के about तो as a sphere भी हो करेगी दो बटा पांच m r square मार्स परकते constant तो J यहाँ पर किसके proportional हुआ J बैसे constant है पर किस भी depend कर रहा है यह दो r square और इसको गड़तों है 2 pi upon t तो r square upon t अब यह है क्या बच्छो constant इसका मतब t proportional कितना हो गया r square हो गया अब r कम करेंगे यह जादा करेंगे उसके according दिन की अवदी कम यह जादा हो सकती है मैं लिकर्षिन आता है कि one half गड़ दो तो अराम से इससे कर सकते हो बोलो तो वह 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 क्रॉशन है यह वह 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 क्रॉशन क्या है इसमें कैपलर गानियम है तो यहाँ देखें इसमें कैसे करना है तो आप जानते हैं कैपलर स्लो के अकोर्डिंग टी स्कार प्रपोस्टल कितना आर की पाउर त्री और मुझे टी निकालना हो तो देखो टी हमारे पास हो गया आर की पाउर थ्री बाई टू बस अब मैं लिखों इसको टी डे सपॉन टी बराबर कितना आर डैस अपॉन आर इसकी पाउर कितनी बचो ट्री बाई टू अब इसमें आर डैस कितनी हैं है वन फॉर्थ आर वै पॉर्त तुयहां में लिखों आर बाई 4 अपॉन आर र से आर कैंसल वन अपॉन फॉर रहा न तो ये देखो साब 1 upon 4 है इसकी power कितनी हो गई 3 by 2 अब mathematics में जब आप questions करते हैं यहाँ पर तो mostly इस परकार की data आपके पास आजाते हैं तो ध्यान दें आप अच्छे से कि कहीं पर भी आपको solve करना हो x की power कितना 3 by 2 इसका value कितना होता है x root x इस तरह से इसको धान रखें आप मालो मैं लिखता हूँ यहाँ पर कितना 4 यह 4 है इसकी power आपको solve करने कितनी 3 by 2 तो value कितनी है 4 root 4 यानि कितना 4 root of 4 कितना 2 तो आपका answer कितना हो गया इसमें यह 8 हो गया कहीं पर भी आए उसको solve करना है तो यह power बच्चों है किस पर 1 पर भी है तो 1 root 1 तो 1 हो गया यह इस पर भी है कितना 4 root 4 कितना हो गया 8 हो गया तो answer कितना का 1 upon 8 अब इससे solve करेंगे बच्चों तो T days हमारे पास कितना है T by 8 पैस क्यूशन आपका ready है अब पर यह है क्या 1 year upon 8 एक साल की तुलना में अब कितना उसका 1 एड़ हो जाएगा क्या उसकी गुमने की अवदी तो वर्तमान वर्स की तुलना में कितना 1 by 8 हो जाएगा अगर प्रस्ट यह होता ना कि अर्थ अगर अपनी डिडूश को डिडूश करके half कर लेती है तब टी कैसे आर स्वाइर के परपॉसल ना है तो इसमें पन हाफ करते है ना तो कितना 1 फॉर्थ कितना 1 फॉर्थ यानि इसको सॉल करते है आप लेगो तो यहां से अपन लेते हैं बच्चो कि टी डेस upon टी इस इकल डो यह होगया आपका आर डेस upon आर है इतनी रह गई, six hours, कितना गट गया, 18, दोन उतरे से पूछ सकता है, तो कृष्ण बहुत अपने आप में विशिस्ट है, प्यारा प्रशन है, आपको यह अच्छे से आना चाहिए, ओके, देखें आप, कृष्ण क्या कर रहा है, कि प्लानेट has mass one-tenth of that of earth, while radius is one-third that of earth, तो जो दे रखा, उसको पहले लिख दो, मैं यहाँ पर, कि mass of planet mp is equal to me by 10, इसका मतलब मैं इसको ऐसी भी तो कर सकता हो न, mass of earth is equal to 10 times of the mass of planet, very good, दूसरा, radius कितना one-third of earth, तो radius of planet is, radius of earth by 3, और इससे पर निकालते हैं, radius of earth, तो बच्चों कितना बाद 3, radius of planet, यह given है, फिर question क्या कर रहा है, if a person can throw a stone on earth, surface to a height of 90 meter, एक व्यक्ती, किसी बस्तू को earth की surface से 90 meter की उंचाय तक फैंक सकता है, then he will, यह वो ही व्यक्ती, और he का मतलब यहाँ पर यह हो गया कि, जिस स्पीड से वो अर्थ पे फैंक रहा था, उसी से कहां फैंक हैगा, और वो उस planet पे, तो you constant हो गया, बस, यहाँ इसको आप लें, constant, able to throw the stone on that planet to a height, तो उस planet वो कितनी height तक फैंक सकता है, वो आपको यहाँ पर पूछा गया है, कोई दिकत नहीं है, तो आप बताओ मुझे, कि जो h maximum होती है, जब किसी body को आप vertically apart through करते हो, तो h maximum कितना होता है बच्चो, वो होता है u square upon कितना 2g, अब u square तो कैसा है, constant, जब यह constant है, तो अब depend करा किस पे only purpose लो one upon g, आप जानते है, g जो है, वो किस पे depend करता है, जैसे requirement है उसके नुसार, तो gm by r square, तो r square तो नीचे था, उ स्कूप पर ले जाओ, yellow, कोई समस्या नहीं है, तो अब यह capital जी तो constant है, तो रहा क्या, r square by m, यानि दो dependence रही किस पे अब, जो h maximum हो किस पे depend कर रहा है, r square by m पे कर रहा है, वो दिर रखी है अपने comparatively, put कर दो, आ जाओ, मैं लिखो यहाँ पर देखो, h planet by h, earth is equal to r, तो पहल square पर depend कर रहा है, mass, mass देखो, m by m, पर धान देना, मैंने यहाँ लिखा है, पहले planet, तो m planet नहीं से कर दो, तो yellow planet, यह कौन सा हो गया, आपका earth, अब value put करनी है, यदि मैं यही value put करूँ देखो, मैंने आपको, यहाँ लिखवा है, mass of earth कितना 10mp, तो mass of earth, यहाँ लिखो कितना 10 10mp, तो mp से mp cancel, यहाँ तो कितना हो, 10, यहाँ देखो, इसमें multiply में आगे तो कौन सा 10 हो गया, और फिर आपन लिखें, यहाँ पर re, तो बच्चो, re था कितना 3rp, यहाँ लिखें, 3rp, rp से rp, cancel 3 का square कितना हो, बोलो बोलो, 1 upon 9, तो yellow सा 1 upon 9, clear, बिल्कुल सलीकी से काम होन अचीए, अब अगर आपको sp find करना है, तो कितना देखवाया, 10 by 9, into maximum height of projectile on earth surface, that is 90 meter, तो कर दो इसको multiply, yellow साब 90, उड़ाओ इसको, कितना 10, करो इसको multiply, इसको 100, तो जो व्यक्ति, आर्थ की surface से किसी वस्तो को 90 meter maximum height पे फैंक पा रहा था, वो ही व्यक्ति, दूसरे planet पे कितनी ice तक फैंक सकता है, वो है कितना 100 meter, तो देखो बच्चो, हमने यहाँ जो gravitation और iceism के questions किये हैं, 45 questions हैं, सारे अपने questions वालो करें हैं, आप इनके आसपास के सारी theory को भी हमने से समझें पढ़ें, और फिर और questions प्रैक्टिस के आप करते रहें, समय बहुत खराब है भी, करोना का time चल रहा है, घर पे रहें, सुरकशित रहें, अच्छा खाएं, अच्छा पीएं, बड़े जो बुजर्ग आपके हैं, उनके साथ रहें, उनकी सेवा भाव करें, और द TLC, 11th, 12th, Target, उसमें NEET, G, सारे प्रकार के batches, with cross course भी आपको पता हैं, सारे प्रकार के batches आपके साथ चल रहे हैं, तो आप उसका उप्योग करें, और NEET और GMAN, कि जो प्लेयर सेंट 21, 9, 10, 20 के, वो अच्छा अपना परफॉर्म करें, ओके, बैस्ट आप लाग, थैंक यू झाल, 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